हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूँ कि आप सब लोग बहुत बेहतर होंगे। लेकर आ चुका हूँ आप सब लोग के लिए क्लास ट्वेल्थ इकोनॉमिक्स का सैंपल पेपर। जी हाँ, इस सैंपल पेपर को काफ़ी ज़्यादा डिटेल में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और दो पैरामीटर से इसको डिस्कस करने वाले हैं। पहला, हम लोग क्वेश्चन को समझेंगे और उसके बाद जो cbse ने आंसर दिए हैं उन आंसर्स के अकॉर्डिंग इस पूरे के पूरे सैंपल पेपर को क्या करेंगे, इवेलुएट करेंगे, क्योंकि ऐसे ही आंसर्स आप लोगों को भी करने हैं अपने एग्जाम के अंदर इस पेपर को देते टाइम पर। ठीक है, तो यार सबसे पहले शुरू करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि आपका जो पूरा का पूरा पेपर है इसके पैटर्न को कैसे बाइफर्केट किया गया है। इकोनॉमिक्स की अगर मैं बात करता हूं तो देखो यहाँ पर आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि इकोनॉमिक्स है उसका कोड जो है वो जीरो थर्टी है और 2024-25 का ये सैंपल पेपर है और सैंपल पेपर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको यहाँ पर बता रखी है जो आप लोग को ज़रूर कंसिडर करनी चाहिए। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पर बता रखी है, यहाँ पर आपको दो सेक्शंस बोली हुई है कि आपका जो पूरा का पूरा पेपर है वो दो सेक्शंस के अंदर बाइफर्केटेड है। सेक्शन ए जिसके अंदर मैक्रो इकोनॉमिक्स है, सेक्शन बी जिसके अंदर इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, यानी कि आईईडी वाला पोर्शन है। मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है वो आपका 40 मार्क्स का आएगा, ये आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। जो आपका इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट है वो भी 40 मार्क्स का आएगा, इसकी भी वेटेज कितने मार्क्स की है, 40 मार्क्स की है। टोटल इस क्वेश्चन पेपर के अंदर 24 मल्टी, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, कितने हैं, सॉरी 20 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, यानी कि एक मार्कर क्वेश्चन जो है वो आप लोगों को मल्टीपल चॉइस के फॉर्म में देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद आपको 4 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे 3 मार्क्स के, राइट, जिसको कि आप लोगों ने 60 टू 80 वर्ड्स के अंदर आंसर करना है। देखो यहाँ पर जो ये लिमिट बता रखी है ना 60 से 80 वर्ड, कोशिश करिएगा कि इसी लिमिट्स के अंदर आप लोग क्वेश्चंस के आंसर करें। ज़्यादा अगर आप लोग बड़े-बड़े आंसर लिखने की कोशिश करते हैं तो एग्जामिनर को उसमें इवेल्युएट करने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, तो ऐसा बिल्कुल भी करने की कोशिश मत करिएगा। इस पेपर के अंदर आपको 6 शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे 4 मार्क्स के, जिसको कि आपने 80 से 100 वर्ड्स के बीच में आंसर करना है। और इसी के अंदर आपको 4 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन देखने के लिए मिलेंगे 6 मार्क्स के, जिसको कि आपने 100 से 150 वर्ड्स के बीच में क्या करना है, उनका आंसर देना है। तो आइए सबसे पहले शुरू करते हैं और शुरू करते हैं किससे, मैक्रो इकोनॉमिक्स से। और मैक्रो इकोनॉमिक्स में जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो क्या कहता है, read the following statement carefully. आपको स्टेटमेंट को बिल्कुल ज़्यादा ध्यान से समझना है। और स्टेटमेंट क्या कहती है, पहले है असर्शन और दूसरा है रीजन, और आपको सही करेक्ट ऑप्शंस को दिए गए ऑप्शन में से क्या करना है, चूज करना है। यानी कि आपको ऑप्शन दे रखे हैं, ऑप्शन में से आपको सही आंसर बताना है। सबसे पहला कहता है असर्शन और दूसरा है रीजन। असर्शन क्या कहता है, the government can reduce the deflationary gap by purchasing government securities in the open market. अगर गवर्नमेंट ओपन मार्केट के अंदर क्या करती है, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज करती है, तो इसकी वजह से जो डिफ्लेशनरी गैप है वो कम हो जाता है। अगर आप सब लोगों को पता होगा तो आप सब लोगों ने देखा होगा कि जो डिफ्लेशनरी गैप है उसका जो कर्व है वो आप लोगों को कैसे बनता हुआ नजर आता है। ठीक है, तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, मॉनेटरी पॉलिसी और हमारी फिस्कल पॉलिसी जो है इनका यूज़ कर सकते हैं। क्या करने के लिए, इसको रेक्टिफाई करने के लिए, ठीक है। लेकिन हमें क्या बोलता है कि गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज करना चाहिए मार्केट से। अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज मार्केट से परचेज हो जाएगी तो उसकी वजह से इन जो मनी का फ्लो है मार्केट के अंदर वो कम हो जाएगा, तो उसकी वजह से डिफ्लेशनरी गैप कंट्रोल नहीं होगा बल्कि इन्फ्लेशनरी गैप कंट्रोल होगा। इसका मतलब कि पहली वाली स्टेटमेंट का आंसर जो है वो गलत है। सेकंड कहता है जो सेंट्रल बैंक है वो परचेज करता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को ओपन मार्केट के अंदर ताकि वो लेंडिंग कैपेसिटी को कमर्शियल बैंक की बढ़ा सके। तो बिल्कुल अगर ओपन मार्केट ऑपरेशंस की अगर बात की जाए तो ओपन मार्केट ऑपरेशन जो है वो इंस्ट्रूमेंट है। किसका इंस्ट्रूमेंट है ये? मॉनेटरी पॉलिसी का इंस्ट्रूमेंट है, जिसकी मदद से आरबीआई क्या कर सकता है, आरबीआई इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन को कंट्रोल करने की कोशिश कर सकता है। तो अगर क्या कहता है कि जो सेंट्रल बैंक है उसको परचेज करना चाहिए गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को, ओपन मार्केट के अंदर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को परचेज कर लो। तो अगर गवर्नमेंट सिक्योरिटीज ओपन मार्केट से परचेज होगी तो उसकी वजह से क्या होगा, जो सिक्योरिटीज है वो किसके पास आ जाएगी, गवर्नमेंट के पास आ जाएगी, लेकिन जो मार्केट है उस मार्केट के अंदर पैसा इन्फ्यूज हो जाएगा, तो जिसकी वजह से जो लेंडिंग कैपेसिटी है कमर्शियल बैंक की वो इंक्रीज हो जाएगी। इसका मतलब कि पहली वाली स्टेटमेंट हमारी गलत है और दूसरी वाली स्टेटमेंट हमारी सही है। इसका मतलब कि हमारा जो राइट आंसर होना चाहिए कि पहली स्टेटमेंट हमारी फॉल्स है लेकिन रीजन जो है हमारा सही है, यानी कि डी वाला ऑप्शन जो है वो बिल्कुल इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। अब आइए इसको यहाँ पर भी देखने की कोशिश करते हैं कि cbse ने इसका आंसर क्या दे रखा है। तो cbse भी कहता है कि भैया इसका जो बिल्कुल राइट आंसर है डेट इज डी, कि असर्शन हमारा गलत है लेकिन हमारा रीजन सही है। Option number D is the correct answer. क्या है इसका? Option number D correct answer है। और आपका आंसर भी कैसे करना है, आपको आंसर भी ऐसे लिखना है आपने, जैसे कि एग्जाम के अंदर पहले लिखना है solution to question number one और उसको राइट आंसर क्या होगा, डी। और डी आंसर क्या है हमारा कि assertion, assertion A is false, कि असर्शन जो है वो हमारा गलत है, but reason, but reason R is true. ऐसे ही आप लोगों ने इसका क्या करना है, आंसर लिखना है, ठीक है। पहले वाले क्वेश्चन का आंसर ये होगा। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं और सेकंड क्वेश्चन का आंसर जानने की कोशिश करते हैं कि सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर क्या है। सेकंड क्वेश्चन आप सब लोगों के सामने कहता है कि the cabinet led by prime minister has decided that the central government will provide free food grains to 81.35 crore approx, यानी कि 81.35 करोड़ फूड ग्रेन्स जो है, अ, उतनी अमाउंट का क्या किया जाएगा, गवर्नमेंट के द्वारा डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। बेनिफिशरीज अंडर्स प्रधानमंत्री ग्राम कल्याण Anna Yojana for a period of five years with the effective from एक जनवरी 2024। तो अगर आप लोग देखेंगे तो ये करंट का question है, ऐसे भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्चुअल नॉलेज को टेस्ट किया जा सके। तो based on the aforesaid statement, यानी कि इस स्टेटमेंट के आधार पर आपको डिसाइड करना है कि जो बजटरी ऑब्जेक्टिव है गवर्नमेंट का, जो वो अचीव करने की कोशिश कर रही है सही ओपिनियन के साथ में। पहला क्या है यहाँ पर देखते हैं, इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है क्या? नहीं। इकोनॉमिक स्टेबिलिटी लाने की कोशिश कर रही है क्या गवर्नमेंट? नहीं। रीएलोकेशन करने की कोशिश कर रही है रिसोर्सेज का, या फिर रीडिस्ट्रीब्यूशन करने की कोशिश कर रही है। तो this is known as the redistribution of the resources. क्या बोलते हैं इसे हम लोग? रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द रिसोर्सेज बोला जाता है, यानी कि जो भी रिसोर्सेज गवर्नमेंट के पास है उनको रीडिस्ट्रीब्यूट करने का प्रयास जो है वो गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर किया जा रहा है। तो जब गवर्नमेंट यहाँ पर क्या कर रही है, अगर आप लोग देख रहे होंगे तो यहाँ पर गवर्नमेंट डिस्ट्रीब्यूट करने की कोशिश कर रही है, रीडिस्ट्रीब्यूशन हो कितने का, 85 पॉइंट समथिंग करोड़ अमाउंट का, ताकि लोगों तक जो है वो सामान पहुँच सके, राइट। फूड ग्रेन्स जो है वो लोग, लोग उसको क्या कर सके, एक्सेस कर सके। थर्ड question हमारे पास है और थर्ड question क्या कहता है, थर्ड question हम लोगों से कहता है to arrive at the value of gross value added at market price. हमें क्या करना है, ग्रॉस वैल्यू एडेड निकालनी है, किसके ऊपर निकालनी है, मार्केट प्राइस के ऊपर निकालनी है। Must be added to the gross value added at basic prices. ठीक है, बेसिक प्राइसेस के ऊपर से आपको क्या करना है, मार्केट वैल्यू निकालनी है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करेक्ट ऑप्शंस को फिलअप करना पड़ेगा। पहला कहता है कि आपको प्रोडक्ट टैक्सेस को इसके अंदर जोड़ना पड़ेगा, net product taxes, production taxes, net production taxes. लेकिन आप सब लोग बोलेंगे कि सर जब हमने नेशनल इनकम पढ़ा था तो नेशनल इनकम के अंदर हमने तो नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस के बारे में बात करी थी। किसके बारे में बात करी थी हम लोगों ने, नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस के बारे में बात करी थी। हमने तो ऐसी कोई भी बात वहाँ पर नहीं करी है जिसके अंदर हम लोग जो है प्रोडक्ट की बात करने लग रहे होंगे, है ना। लेकिन आप लोग समझेंगे कि ये प्रोडक्ट टैक्स तो नहीं हो सकता है, ये प्रोडक्शन टैक्स भी नहीं हो सकता है, ये नेट प्रोडक्शन टैक्स भी नहीं है, तो ये क्या है बेटा, नेट प्रोडक्ट टैक्स है। तो नेट प्रोडक्ट टैक्स की कैटेगरी के अंदर हम लोग इसे डालेंगे, जिसके अंदर हम लोग बेसिकली बात ही किसकी करने वाले हैं, इनडायरेक्ट टैक्सेस की बात करने वाले हैं और सब्सिडीज की बात करने वाले हैं। किसकी बात करने वाले हैं, सब्सिडीज की बात करने वाले हैं। ये दो बातें जो है उसके अंदर आने वाली हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो इसका राइट आंसर होगा। क्या होगा इसका right answer, option number B will be the right answer to this question. Now we have the fourth question. अब चौथा question है हमारे पास और चौथा question हमारे सामने क्या कहता है, under dash exchange rate system. अब ये एक्सचेंज रेट का question है। Market forces automatically adjust the surplus and deficit in the balance of payment account. Choose the correct option to fill up the following. Fixed, flexible, managed floating और डर्टी फ्लोटिंग। तो देखो यार, अगर मैं बात करता हूँ uh, हमारे एक्सचेंज रेट सिस्टम की, तो हमारे पास जनरली दो तरह के एक्सचेंज रेट सिस्टम रहते हैं। एक फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम रहता है और एक हमारे पास फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम रहता है।
फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर जो हमारे पास फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम है, इसके अंदर जो मार्केट में डिमांड और सप्लाई है, मार्केट में जो डिमांड और सप्लाई है, उस डिमांड और सप्लाई के अकॉर्डिंग, उस डिमांड और सप्लाई के अकॉर्डिंग चीजों को डिटरमाइन किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर पूछने भी क्या लग रहा है कि कौन से एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर मार्केट फोर्सेस ऑटोमेटिकली एडजस्ट करती है सरप्लस और डेफिसिट को। तो आपको पता है कि ये कहाँ पर देखने को मिलेगा आपको, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर, इसलिए इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, बी है। मैनेज्ड, अ, फ्लोटिंग के अंदर, फिक्स्ड के अंदर या फिर डर्टी फ्लोटिंग के अंदर। डर्टी फ्लोटिंग एक बेसिकली ऐसा कंपोनेंट है जिसको एक्सरसाइज किया जाता है किसके द्वारा, आरबीआई के द्वारा, जहाँ पर आरबीआई खुद क्या करने की कोशिश करती है, मैनेज करने की कोशिश करती है किसको, प्राइसेस को, फॉरेन करेंसी के। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम इसका राइट आंसर रहने वाला है। आइए अब इसको देखते हैं, इसका राइट आंसर क्या बता रखा है यहाँ पर, यहाँ पर भी बोल रखा है फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम, ठीक है। तो flexible exchange rate system will be the right answer to this question. अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, और अगला क्वेश्चन हमें क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि from the given diagrams identify the correct options that indicate the reference line passing through the origin, original drawn at a particular angle, right. तो आपको क्या करना है, रेफरेंस लाइन की बात करनी है, और रेफरेंस लाइन का आप लोगों को पता है कि रेफरेंस लाइन जो है वो 45 डिग्री के एंगल से पास होती हुई जाती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर एग्रीगेट एक्सपेंडिचर की बात कर रखी है, यहाँ पर आपको इनकम की बात कर रखी है, यहाँ पर भी इनकम एग्रीगेट एक्सपेंडिचर की बात है, लेकिन यहाँ पर एंगल्स में वेरिएशंस है। यहाँ पर अगर आप लोग एंगल चेक कर पाएँगे तो यहाँ पर जो टोटल एंगल है वो कितने का है, 45 डिग्री का है, और यहाँ पर जो एंगल बनने लग रहा है वो कितने डिग्री का है, 60 डिग्री का एंगल है, यहाँ पर 75 का है और यहाँ पर 30 डिग्री का है। तो आपको पता है कि रेफरेंस लाइन जो है वो 45 डिग्री एंगल से एसोसिएट करती है, इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होना चाहिए, राइट। क्या होना चाहिए इसका right answer, option number A should be the right answer to this question. अब देखते हैं कि यहाँ पर ऑप्शन क्या कहता है। तो ये विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए क्वेश्चन जनरली आया हुआ है, और अगर आप सब लोग देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर भी क्या बता रखा है कि 45 डिग्री जो है वो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या कहता है, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन इसके अंदर है क्या कुछ और भी, अ, under, uh, Keynesian theory reference line is a straight line passing through the origin drawn at an angle of, ये हमें लोगों को पता चल गया कि इसका जो राइट आंसर है वो 45 रहने वाला है, यानी कि बी ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन आप सब लोगों के सामने, right, uh, as per the government data, as per the data presented in the union budget 2023-24, the total revenue receipts या फिर total receipts of the government other than borrowings and the total expenditures are estimated at, यानी कि रेवेन्यू कितने की है, 27.2 लाख करोड़ की है, और दूसरी तरफ जो है वो ओवरऑल एक्सपेंडिचर जो है वो कितने का है, 45 लाख करोड़ रुपए का है। कितने का है, 45 लाख करोड़ रुपए का है। The value of dash deficit would be 17.8, uh, lakh rupees, यानी कि टोटल आपको बताना है कि किस डेफिसिट की वैल्यू जो है वो 17.8 लाख रुपए रहेगी। ठीक है, तो यार देखो अगर आप देखेंगे ओवरऑल एक्सपेंडिचर 45 लाख का है और रेवेन्यू जो है वो कितने का है, 27.2 लाख करोड़ रुपए का है। अगर आप इसको सब्ट्रैक्ट करते हैं तो सब्ट्रैक्ट करके कितना आएगा ये, आठ, अठारह पॉइंट, सत्रह पॉइंट आठ, राइट, क्या आएगा ये, 17.8 आएगा ये। अगर आप एक्सपेंडिचर को यहां पर अगर माइनस करते हैं तो आपको एक्सपेंडिचर की वैल्यू कितने दिखेगी यहां पर, 27.2 लाख करोड़ माइनस 17.8 लाख करोड़ रुपीस, राइट। आपको ये चाहिए वैल्यू है ना, तो 27.2 और 45, एक्सपेंडिचर कितना है हमारा, 45 करोड़ का है, expenditure is of 45 crore, right, और हमारे पास जो रेवेन्यू रिसीट है वो 27.2 करोड़ की है। अगर डिफरेंस बताएंगे तो ये आएगा 17.8 का। अभी आपसे पूछते हैं ये किस टाइप के डेफिसिट की बात कर रहा है, तो यहाँ पर डायरेक्टली एक्सपेंडिचर में से किसको माइनस कर रहे हैं हम लोग, रिसीट को माइनस कर रहे हैं, और जब एक्सपेंडिचर में से रिसीट्स को माइनस किया जाता है तो उसको बोला जाता है फिस्कल डेफिसिट। कैसा डेफिसिट बोला जाता है इसे, फिस्कल डेफिसिट बोला जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी जो रहेगा वो बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा। क्या रहेगा, ऑप्शन नंबर बी। यहां पर देखिए आंसर सिक्स्थ का भी जो आंसर है वो क्या है, that is option number B. Now next question, अगला क्वेश्चन यहां पर अगर आप लोग देखते हैं तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, read the following statement carefully. दी गई स्टेटमेंट को आप लोगों ने क्या करना है, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है और बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है कौन सी गलत है। हम लोगों को पता है कि maximum value of marginal propensity to consume जो होती है वो यूनिटी हो सकती है, ठीक है। As the income of the economy increases, the proportionate increase in the level of consumption is always more than the increase in the level of the income. और आपको इस स्टेटमेंट के आधार पर बताना है कि कौन सी स्टेटमेंट सही है। पहली स्टेटमेंट सही है और दूसरी स्टेटमेंट गलत है, पहली स्टेटमेंट गलत है दूसरी सही है, दोनों स्टेटमेंट सही है या फिर दोनों स्टेटमेंट यहां पर आप लोग को गलत नजर आ रही है। तो अगर यार ये आप लोग यहां पर देखते हैं, पहली बात आप लोगों को पता है कि मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है। एमपीएस की वैल्यू और एमपीसी की वैल्यू क्या है, 1 होती है।
राइट। अब marginal propensity to consume unity हो सकता है क्या? हाँ हो सकता है, अगर marginal propensity to save zero हो जाए, यानी कि एमपीसी की वैल्यू जो है वो वन हो सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसका मतलब जो पहले वाली स्टेटमेंट जो है वो तो सही लग रही है। सेकंड स्टेटमेंट आपके सामने क्या कहती है? सेकंड स्टेटमेंट आपसे बोलने लग रही है कि भैया जैसे जैसे इनकम है इकोनॉमी के अंदर वो इंक्रीज करेगी, as the income in the economy will increase, जो प्रोपोर्शनेट इंक्रीज जो होगा कंजप्शन का वो ऑलवेज ज्यादा होगा increase in the level of the income, यानी कि जैसे जैसे इनकम बढ़ेगी तो कंजप्शन ज्यादा बढ़ेगा इनकम के हिसाब से, यानी कि इनकम कम बढ़ रही है लेकिन कंजप्शन उसके हिसाब से बढ़ता है नहीं। तो हम लोगों को पता है कि जैसे जैसे हमारी इनकम के अंदर इंक्रीमेंट आता हुआ नजर आता है आपको, तो हमारी मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव यानी कि हमारी जो सेविंग है, राइट, वो सेविंग जो है वो बढ़ती है, ना कि हमारी कंजप्शन बढ़ती है। कंजप्शन इनकम के हिसाब से एक पर्टिकुलर लेवल तक इंक्रीज करेगी, लेकिन उसके बाद पर्सन जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करने की कोशिश करता है, सेविंग करने की कोशिश करता है एज हिज इनकम इंक्रीजेस। तो इसका मतलब कि दूसरी वाली स्टेटमेंट जो है वो हमारी गलत है, पहली वाली सही है दूसरी वाली गलत है। तो statement one is true and statement two is false, पहली सही है और दूसरी गलत है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए ही इसका क्या होना चाहिए, राइट आंसर रहना चाहिए। तो सातवें का क्या राइट आंसर है, ए जो है बिल्कुल इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब हमारे सामने टू सेक्टर इकोनॉमी की बात कर रहा है, ठीक है। अगर मैं टू सेक्टर इकोनॉमी की बात करता हूं तो जो एग्रीगेट डिमांड है उसको कैसे डिटरमाइन किया जा सकता है, करेक्ट ऑप्शंस यहां पर बताओ। तो यार जब भी अगर एक इकोनॉमी के अंदर, अ, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी की अगर बात की जाए, किसकी बात की जाए, सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी की अगर बात करते हैं अपन लोग, तो हमें एक चीज़ पता है कि एक इकोनॉमी के अंदर जो है वो टोटल हमारे पास चार सेक्टर्स देखने के लिए मिलते हैं। There are four sectors in the economy. और वो चार सेक्टर कौन-कौन से होते हैं, तो हमें पता है कि सबसे पहला जो सेक्टर्स हमारे पास रहता है वो हमारे पास हाउस होल्ड सेक्टर रहता है। दूसरा सेक्टर जो रहता है हमारे पास वो रहता है हमारे पास, अ, फर्म्स, राइट। थर्ड सेक्टर जो हमें देखने के लिए मिलता है डैट इज गवर्नमेंट सेक्टर। कौन सा सेक्टर होता है वो हमारे पास गवर्नमेंट सेक्टर होता है। फोर्थ सेक्टर जो रहता है वो हमारे पास रहता है रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड। क्या रहता है हमारे पास, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, यानी कि फॉरेन सेक्टर। अब जब मैं इन तीनों सेक्टर्स की बात करता हूँ कंबाइंडली, अगर मैं इन तीनों सेक्टर्स की बात करता हूँ तो ये तीनों की तीनों सेक्टर्स जो है वो एग्जाम्पल है क्लोज्ड इकोनॉमी का। ये तीनों सेक्टर मिलकर क्या बनाते हैं, क्लोज्ड इकोनॉमी बनाते हैं। लेकिन जैसे ही उसके अंदर ये चौथा सेक्टर इंक्लूड हो जाता है तो हमारी क्लोज्ड इकोनॉमी जो है वो कन्वर्ट हो जाती है किसके अंदर, ओपन इकोनॉमी के अंदर। It get converted into open economy, ठीक है। किसके अंदर कन्वर्ट हो जाती है भाई, ओपन इकोनॉमी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। अब आप सब लोग यहाँ पर एक चीज समझेंगे कि क्वेश्चंस के अंदर क्या बोला गया है। क्वेश्चन कहता है कि अगर मैं टू सेक्टर इकोनॉमी की बात करता हूँ, और टू सेक्टर इकोनॉमी का मतलब क्या हुआ कि भैया हम क्लोज्ड इकोनॉमी की बात कर रहे हैं, यानी कि पहला सेक्टर और दूसरे सेक्टर को इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं इसके अंदर। और जब पहला सेक्टर और दूसरा सेक्टर इसके अंदर इंक्लूड हो रहा है, है ना। पहला सेक्टर और दूसरा सेक्टर इसके अंदर क्या हो रहा है, इंक्लूड हो रहा है। तो जो हमारी एग्रीगेट डिमांड है उसको कैसे डिटरमाइन किया जा सकता है, कैसे कैसे किस चीज़ को ऐड करना पड़ेगा कि हमारी एग्रीगेट डिमांड आ जाए। तो एग्रीगेट डिमांड टू सेक्टर्स की अगर बात करते हैं तो उसके अंदर बेसिकली एक आपके पास कंजप्शन एक्सपेंडिचर रहता है, यानी कि कंजप्शन होती है, और दूसरा आपके पास इन्वेस्टमेंट होती है। तो आइए देखते हैं। पहला कहता है कि ऑटोनॉमस कंजप्शन, ठीक है, इंड्यूस्ड कंजप्शन और इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट, राइट। यहाँ पर ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट नहीं दे रखी है तो ये नहीं होना चाहिए। ऑटोनॉमस कंजप्शन बिल्कुल, autonomous investment and induced investment ये भी नहीं है। ऑटोनॉमस कंजप्शन और ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट होगी सिर्फ और सिर्फ नहीं, ऑटोनॉमस कंजप्शन होगी, इंड्यूस्ड कंजप्शन होगी, ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट होगी, राइट। क्या होगी हमारे पास, ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट होगी, ठीक है। तो इसका मतलब जो हमारा जो राइट आंसर होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, option number D. Two sector economy के अंदर आपको एक तो इंड्यूस्ड इन्वेस्टमेंट, इंड्यूस्ड कंजप्शन देखने के लिए मिलती है, ऑटोनॉमस कंजप्शन देखने के लिए मिलती है, और एक आपको ऑटोनॉमस इन्वेस्टमेंट देखने के लिए मिलती है ना। ऑटोनॉमस कंजप्शन का मतलब क्या होता है और इंड्यूस्ड कंजप्शन का मतलब क्या होता है, इसको मैंने काफ़ी ज़्यादा डिटेल में चैप्टर्स के अंदर जब मैंने वन शॉट वीडियोस उसकी बना रखी है उसके अंदर बता रखा है, तो आप लोग एक बार ज़रूर वहाँ से जस्टिफाई करिएगा। बाकी कमेंट करके भी आप लोगों ने ये बताना है कि इसका मतलब क्या होता है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने, और अगला क्वेश्चन क्या कहता है, read the following statement carefully और आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। पहली स्टेटमेंट आपके सामने कहती है कि foreign grants in aid receipts do not lead to any financial claim on the government. Foreign grants in aid receipt does not lead to any claim on the government, यानी कि बाहर से जो भी फॉरेन ग्रांट ली जाती है, राइट, एड के तौर पर, उसकी वजह से किसी भी तरह का क्लेम जो है वो जनरेट नहीं होता है गवर्नमेंट के ऊपर। पहली स्टेटमेंट तो ये है। सेकंड स्टेटमेंट यहां पर क्या कहती है, सेकंड स्टेटमेंट कहती है disposal of equity by the public sector undertaking in the market may lead to a decrease in the asset of the government. यानी कि अगर आप इक्विटी, इक्विटी का मतलब क्या होता है, यानी कि गवर्नमेंट की जो भी होल्डिंग्स है, किसके अंदर, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की जो भी होल्डिंग्स है, अगर मार्केट के अंदर जो होगा वो डिक्रीज करेगी एसेट्स ऑफ द गवर्नमेंट। यानी कि बिल्कुल अगर आप मार्केट के अंदर पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के शेयर्स को बेचते हैं, जिसे कि आप इकोनॉमिक्स के अंदर डिसइन्वेस्टमेंट भी बोल देते हैं, कई बार आप इसे बोलते हैं कि इसे ये क्या है, डिसइन्वेस्टमेंट है। तो अगर आपके द्वारा डिसइन्वेस्टमेंट की जाती है तो डिसइन्वेस्टमेंट की वजह से आप सब लोगों के एसेट्स के अंदर रिडक्शन आता है। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और पहली स्टेटमेंट आपके सामने क्या कह रही थी कि अगर गवर्नमेंट को एड मिलती है, हेल्प मिलती है, राइट, इसकी वजह से कोई भी फाइनेंशियल क्लेम जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर जनरेट नहीं होता है, ग्रांट इन एड अगर गवर्नमेंट लेती है तो। पहली वाली स्टेटमेंट गलत है, राइट, क्योंकि ऐसा नहीं होता है, it will lead To a claim on the government. और दूसरी तरफ क्या है, डिस्पोजल ऑफ इक्विटी जो है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के द्वारा, इसकी वजह से आपके डिसइन्वेस्टमेंट देखने के लिए मिलती है, यानी कि पहली स्टेटमेंट गलत है, दूसरी स्टेटमेंट सही है। तो बी ऑप्शन जो होगा वो इसका सही आंसर होगा। क्या होगा इसका सही आंसर? बी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल इसका सही आंसर जो है वो यहाँ पर रहने वाला है। ठीक है, पहले वाला क्या था? चलिए, पहले वाली एड है, है ना, पहले वाले स्टेटमेंट के अंदर एड की बात कर रहा है, तो एड का मतलब हो गया हेल्प। हेल्प की वजह से किसी भी तरह का इंपैक्ट जो है वो नहीं देखने के लिए मिलेगा। इसका मतलब कि जो, अ, पहली वाली स्टेटमेंट है वो भी सही है और दूसरी वाली भी सही है। ठीक है, एड है, फाइनेंशियल एड, एड का मतलब वो हेल्प, है ना? अगर हेल्प मिलेगी तो कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन अगर आप सब लोग देखते हैं तो अगला क्वेश्चन आपके सामने कुछ कहता है, और क्वेश्चन क्या कहता है यहाँ पर, uh, based on the given diagram the trade under current account during twenty two, uh, twen-, uh, 2024 reflect of dash USD billion, right, क्या दिखाता है वो? ठीक है, तो भैया यहां पर देख लेते हैं, 2024 की बात कर रहा है, तो 2024 के अंदर अगर मैं ओवरऑल बात करता हूं तो यहां पर मर्केंडाइज और सर्विसेज की बात की जा रही है, यानी कि यहां पर हम लोग बैलेंस ऑफ ट्रेड अकाउंट की भी बात कर रहे हैं और सर्विस अकाउंट की भी बात कर रहे हैं, तो दोनों टाइप के अकाउंट्स की बात यहाँ पर की जा रही है। ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ पर एक्सपोर्ट दे रखा है, ये इंपोर्ट दे रखा है। एक्सपोर्ट टोटल 69.72 का है और इंपोर्ट जो है वो 70.46 का है। तो अगर आप 70.46 में से अगर आप six nine point seven, sixty nine point seven two अगर माइनस करते हैं तो आपको जो डिफरेंस देखने के लिए मिलता है वो मिलता है आपको 0.74 का। 6 में से 2 गए तो 4 और 14 में से 7 गए तो 0.74। तो हमने क्या किया है, हमने, अ, इंपोर्ट ज़्यादा किए हैं, imports are greater than export, imports are more than export. तो भैया हमें यहाँ पर तो एक चीज़ पता चलेगी कि डेफिसिट देखने के लिए मिलेगा, और डेफिसिट कितने का है, 0.74 अमाउंट का है। Uh, so we have deficit that is of 0.74 amount. It means option number C is correct answer. Option number C जो है इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए। सो, यहाँ पर देखते हैं क्या कहता है C, deficit that is 0.74 है ना, डेफिसिट है और कितने का है, 0.74 का है। विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए भी यहाँ पर एक क्वेश्चन है और क्वेश्चन बहुत ही बेसिक सा है। क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन आपसे पूछता है कि dash indicate the situation of current account deficit. Current account की बात कर रहा है, है ना, कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट की बात कर रहा है। तो करंट अकाउंट के अंदर अगर मैं बात करता हूं तो करंट अकाउंट के अंदर हमारे पास बैलेंस ऑफ ट्रेड अकाउंट भी हमारा आता है और इसके साथ साथ हमारा इनविजिबल ट्रेड अकाउंट भी आता है। ये दोनों अकाउंट हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। We have invisible trade account and we have balance of trade account. Both of these accounts are shown in this.
तो पहले में कहता है कि रिसीट्स जो है वो ग्रेटर देन है पेमेंट ऑफ करंट अकाउंट, ठीक है। रिसीट्स जो है वो बराबर होनी चाहिए करंट अकाउंट के। Receipts are less as compare to payment on the current accounts and receipts are less than payment on the capital account. तो आपको करंट अकाउंट डेफिसिट की बात कर रहा है तो कैपिटल अकाउंट का तो कोई रोल नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो सही आंसर होगा कि रिसीट्स हमारी कम है, राइट, और पेमेंट जो है करंट अकाउंट के ऊपर वो ज़्यादा है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो होना चाहिए वो इसका बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। बहुत मतलब, अ, सैंपल पेपर अगर अभी आप लोग देखोगे तो और अच्छे से अगर आप लोग तैयारी वैयारी करने लग रहे हैं तो आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि बहुत ही बेसिक से क्वेश्चंस आपको यहाँ पर बता रखे हैं। क्वेश्चनों में कुछ खास मुझे ऐसा लगा नहीं कि क्वेश्चंस में बहुत ज़्यादा दम है। यहाँ पर अगर आप लोग देख रहे हैं तो रिसीट्स जो है वो क्या है, कम है as compare to payments on the current account, ठीक है, पेमेंट के मुकाबले में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और अब आपके पास फुल फ्लेज्ड क्वेश्चंस आएँगे और फुल फ्लेज्ड क्वेश्चन से पहला ही क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है। किसका क्वेश्चन आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है? नेशनल इनकम का क्वेश्चन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है आपको सबसे पहले, ठीक है। किसका क्वेश्चन है? नेशनल इनकम का क्वेश्चन है। और नेशनल इनकम के अंदर भी अगर मैं बात करता हूं तो मुझे ये देखने से प्रतीत होता है कि ये एक्सपेंडिचर मेथड का क्वेश्चन है। किसका क्वेश्चन है यार ये? ये एक एक्सपेंडिचर मेथड का क्वेश्चन है। तो एक्सपेंडिचर मेथड के अंदर हम लोग क्या करते हैं, एग्रीगेट एक्सपेंडिचर को ऐड करते हैं, है ना। एग्रीगेट एक्सपेंडिचर की बात करते हैं और एग्रीगेट एक्सपेंडिचर के अंदर consumption, investment, government, export and import दोनों को क्या किया जाता है, इन चारों को क्या किया जाता है, उसके अंदर ऐड किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखो आप लोग, तो आपसे पूछा गया है कि आपको डाटा दे रखा है, आपको domestic income NDP at factor cost यहां से निकालनी है, यानी कि डोमेस्टिक इनकम निकालनी है, नेशनल इनकम का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, ठीक है। हाउस होल्ड्स के द्वारा जो कंजप्शन एक्सपेंडिचर किया जा रहा है ये वहां पर ऐड होगा, इंक्लूड होगा, यानी कि 800 will be included. Then gross business fix capital formation, capital formation हो रहा है यहाँ पर, यानी कि इन्वेस्टमेंट कितने का है, 150 का ऐड होगा। कंस्ट्रक्शन इन्वेस्टमेंट यानी कि इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर के अंदर ही हम लोग इसे क्या कर सकते हैं, डाल सकते हैं, कितने का है, 120 का है, ये भी यहाँ पर ऐड होना चाहिए। ओवरऑल गवर्नमेंट के द्वारा जो एक्सपेंडिचर किया जा रहा है वो 170 का है, इसको भी यहाँ पर इंक्लूड करो। Excess of import over export यानी कि, अ, excess of import over export यानी कि एक्सपोर्ट कम है इंपोर्ट ज्यादा है, यानी कि ये वाली अमाउंट जो है यहाँ पर सब्ट्रैक्ट हो जाएगी, यानी कि फोर्थ अगर मैं इसकी बात करता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास क्या है, डेफिसिट है। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने इंपोर्ट ज्यादा किया है, एक्सपोर्ट कम किया है, ठीक है। तो माइनस ट्वेंटी कर दोगे यहाँ पर, ठीक है। इन्वेंट्री के अंदर हम लोगों ने इन्वेस्ट किया है, यह भी माइनस होगा, रॉ मटेरियल इन्वेस्टमेंट है तो it will also be subtracted.
उसके बाद ग्रॉस पब्लिक इन्वेस्टमेंट हम लोगों ने करी है 500 की, ऐड करोगे इसे। देन हमारे पास नेट इनडायरेक्ट टैक्सेस दे रखा है, ठीक है, net factor income from abroad दे रखा है, जरूरत नहीं है। कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल यानी कि हमारे पास डेप्रिसिएशन दे रखा है। तो इन सबको यहाँ पर माइनस करोगे कितने को, 40 के अमाउंट को, और इसको ओवरऑल जब आप टोटल करोगे तो आपकी अमाउंट निकल कर आ जाएगी। यहाँ पर देखो कैसे, यहाँ पर देखते हैं क्या बोला गया है। अगर आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे तो आपको एक चीज़ नजर आ रही है कि भैया यहाँ पर, अ, 800, 170, 150, 120 और 500, ठीक है, उसको ऐड किया है। उसके बाद 140 भी यहाँ पर इंक्लूड हुआ है, जैसे कि मैंने आपको बताया। उसमें से 20, 40 और 70 वाली जो स्टेटमेंट है वो माइनस होगी, तो ओवरऑल जो आपका अगर आप देखोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, 1750 करोड़ आप लोग का यहाँ पर आंसर आ जाएगा, ठीक है। What will be the right answer, 1750 crore. कितना आंसर आएगा, 1.750 करोड़। अब देखो आपको जो मार्क्स है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होंगे। पहला आप लोगों को कि उसके अंदर एक्सपेंडिचर मेथड के अंदर क्या-क्या आता है उसका डेढ़ नंबर मिलेगा। उसके बाद आप लोगों को कैलकुलेशन करने का एक नंबर मिलेगा, और फिर आप लोगों को आंसर निकालने का हाफ मार्क्स जो है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और वो क्वेश्चन इसमें और के फॉर्म में है। और के फॉर्म में मतलब क्या है कि आप लोगों को यहाँ पर सिंपली बताना है कि नेशनल इनकम को कंप्यूट करते टाइम पर इनकम मेथड के अंदर क्या-क्या स्टेप्स फॉलो होते हैं। तो आपको यहाँ पर स्टेप्स पूछे गए हैं। तो यार सबसे पहले आप लोगों को पता है कि हम लोग जब इनकम मेथड की बात करते हैं तो इनकम मेथड के अंदर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग फैक्टर इनकम को कंसिडर करते हैं। किसको लेते हैं हम सब लोग, फैक्टर इनकम को लेते हैं। और हमारे पास पता है हमें कि फैक्टर इनकम जो है वो चार तरह की हो सकती है, चार फॉर्म में हो सकती है। एक रेंट के फॉर्म में हो सकती है, एक हमारे पास लेबर के फॉर्म में हो सकती है यानी कि वेजेस के फॉर्म में हो सकती है। किसके फॉर्म में देखने के लिए मिलती है हमें, वेजेस के फॉर्म में देखने के लिए मिलती है। उसके बाद इंटरेस्ट की इनकम आती है हमारे पास, और फिर उसके बाद हमारे पास प्रॉफिट आता है। ये चार चीज़ें हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है। तो इन चारों की चारों इनकम को क्या करता है, सबसे पहले हम लोग कंप्यूट करते हैं, उसके बाद इसका एडिशन करते हैं। और भी कुछ आता है क्या इसके अंदर? हाँ सर, एक और चीज़ आती है इसके अंदर, आपने वो तो बताया ही नहीं कि हम लोग इसके अंदर क्या करते हैं, मिक्स्ड इनकम को भी इंक्लूड करते हैं। Mixed income is also included. अच्छा, मिक्स्ड इनकम क्या होती है? तो मिक्स्ड इनकम हमारी वो इनकम होती है जहां पर हम लोग बाइफर्केट नहीं कर सकते। किसको नहीं बाइफर्केट कर सकते हैं? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शंस को, यानी कि एक दूसरे से सेग्रीगेट करना, कर पाना पॉसिबल नहीं होता है। जैसे कि यार अगर मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझाने की कोशिश करूं तो आप लोगों को पता होगा कि, आ, जैसे कि कोई सोल प्रोप्राइटर है, या फिर कोई बिजनेसमैन है, है ना, कोई सोल प्रोप्राइटर है, कोई बिजनेसमैन है, तो उस केस के अंदर मान लेते हैं किसी की शॉप है, तो उस केस के अंदर जो है वो खुद ही काम कर रहा है, है ना, खुद ही चीज़ें जो है वो यहाँ पर मैनेज कर रहा है, देख रहा है, तो वहाँ पर वो क्या क्या नहीं कर सकता है, उसमें से रेंट कितना होगा, वेजेस कितनी होगी, वेजेस कितनी देनी है, इंटरेस्ट कितना है, प्रॉफिट वाला एलिमेंट कितना है, इसको सेग्रीगेट जो है वो आसानी से नहीं कर सकता या फिर नहीं कर पाता है। तो उस इनकम को भी हम लोग क्या करते हैं, इनकम मेथड के अंदर इंक्लूड करते हैं। तो that will also be included in this, ठीक है। इसको ऐड करेंगे तो इन सबको ऐड करने के बाद जो है वो हमारी क्या आ जाती है, हमारी डोमेस्टिक इनकम आ जाती है। और फिर जब डोमेस्टिक इनकम के अंदर हम लोग क्या करते हैं, एन एफ आई ए को ऐड करते हैं, net factor income from abroad को ऐड करते हैं, तो हमारी नेशनल इनकम आ जाती है। We get national income, हम लोग नेशनल इनकम कंप्यूट कर लेते हैं, ठीक है। अब आ जाओ यार, देखते हैं कि यहाँ पर क्या बोला गया है। यही चीजें बोली गई है यहाँ पर भी, देखते हैं। सबसे पहले स्टेप में क्या बोला गया, identify and classify production unit into distinct heads, namely primary, secondary and tertiary sectors, ठीक है। एस्टिमेट यानी कि ये कह रहा है कि तीनों सेक्टर्स की बात कर लो यहाँ पर, यानी कि अलग अलग प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी के अंदर जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होंगे उन सबको इंक्लूड कर लो। फैक्टर्स पेमेंट जो है डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज के अंदर उसको क्या कर दो, इंक्लूड कर दो, जिसके अंदर आप लोग compensation of employees, operating surplus, mixed income इसको दिखाओ। उसके बाद फैक्टर इनकम रिप्रेजेंट करती है कंट्रीब्यूशन ऑफ द सेक्टर, जिससे आपकी डोमेस्टिक इनकम निकल कर आ जाएगी, जो कि एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट होती है। और फाइनली हम लोगों को इसके अंदर क्या करना होता है, फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड को ऐड करना होता है, ताकि हम लोग एनएनपी एट एफसी यानी कि हमारी जो नेशनल इनकम है वो निकाल लें यहाँ पर, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, और बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन आप सब लोगों के पास है यहाँ पर, ये भी कहता है जब tax revenue collected by the government may be categorize under two heads, states and explain the two heads of the tax revenue. अब आप लोगों को पता है कि जब टैक्स रेवेन्यू की अगर मैं बात करता हूं तो टैक्स रेवेन्यू के अंदर हमारे पास दो तरह की टैक्स रेवेन्यू हो सकती है। एक तो हमारे पास डायरेक्ट टैक्स हो सकता है, एक हमारे पास इनडायरेक्ट टैक्स हो सकता है, ठीक है। एक हमारे पास क्या है, डायरेक्ट टैक्स है, एक हमारे पास इनडायरेक्ट टैक्स है। यही दो क्या है, बेसिक सोर्स ऑफ रेवेन्यू है, right. These are the basic source of tax revenue collection, right. अब डायरेक्ट टैक्स की अगर मैं बात करता हूं तो डायरेक्ट टैक्स एक ऐसा टैक्स है जो कि हमारी इनकम के ऊपर लगता है, और जो पर्सन इस इनकम को कमाने लग रहा है बर्डन उसी पर्सन के ऊपर पड़ता है, यानी कि वही पर्सन को इस पैसे को जमा करवाना होता है किसके पास में, गवर्नमेंट के पास में। लेकिन इनडायरेक्ट टैक्स के फॉर्म में, जैसे कि डायरेक्ट टैक्स का अगर मैं आप लोगों को एग्जांपल दूं तो हमारा इनकम टैक्स जो है Our income tax is an example of direct tax. Indirect taxes की अगर मैं दूसरी तरफ अगर बात करता हूं तो इनडायरेक्ट टैक्सेस वो टैक्सेस होते हैं, अ, जिसका बर्डन जो है उस पर्सन के ऊपर नहीं पड़ता है जो कि इसको कमा रहा है, यानी कि this burden can be shifted, इस बर्डन को शिफ्ट किया जाता है एक पर्सन से दूसरे पर्सन की तरफ, यानी कि इसका एग्जाम्पल दिया जा सकता है GST, right. Goods and service tax is an example of this, ठीक है। अब यार इसको अगर हम लोग थोड़ा सा देखते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर आपको cbse ने कैसे बताया है इसको, तो यहाँ पर आ जाओ, देखो tax revenue collection by the government may be classified into two categories. Number one, we have direct taxes. It refers to those whose impact and incidence lies on the same entity, यानी कि जो पैसा कमाता है उसी के ऊपर इसकी लायबिलिटी भी पड़ती है। अगर मैं दूसरी भाषा में समझाऊं तो लायबिलिटी जो है डायरेक्ट टैक्स को पे करने की, उसको शिफ्ट नहीं किया जाता है, बल्कि जो बर्डन है टैक्स का, right, the burden of tax falls on the same person, falls on the same person, उसी पर्सन के ऊपर क्या करता है वो फॉल करता है, ठीक है, it falls on the same person. Now we have indirect taxes. फिर क्या आता है हमारे पास, इनडायरेक्ट टैक्सेस आता है, और इनडायरेक्ट टैक्सेस के अंदर क्या होता है, it refers to those taxes whose impact and incident may lie on the different entity, यानी कि इसका इंपैक्ट और इम्प्लीकेशन जो है किसी और पर्सन के ऊपर देखने के लिए मिलता है। अदर वर्ड्स, जो लायबिलिटी है पे करने के इनडायरेक्ट टैक्सेस को, इसको शिफ्ट किया जा सकता है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन की तरफ इसको शिफ्ट किया जा सकता है, राइट। तो इसको शिफ्ट किया जा सकता है जबकि उसको शिफ्ट नहीं किया जा सकता है, ठीक। नाउ नेक्स्ट question हमारे पास क्या कहता है, foreign portfolio investment FPI witness a sharp turnaround during 23-24 with net foreign portfolio investment inflow of 32.4 billion US dollar. यानी कि फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के थ्रू हमारे पास ओवरऑल, अ, 32.4 बिलियन यूएस डॉलर जो है वो हमें आते हुए नजर आते हैं। In the sub account, in which sub account and on which side of the balance of payment account the above transactions will be recorded, give reasons in support of your answer. ठीक है, सिंपल सा question है। अब यार हम लोगों ने जब अकाउंट्स की बात करी थी तो हमें पता है कि इकोनॉमिक्स के अंदर हमारे पास जनरली बैलेंस ऑफ पेमेंट के अंदर दो टाइप के अकाउंट होते हैं, ठीक है। एक हमारे पास आता है करंट अकाउंट और एक हमारे पास आता है कैपिटल अकाउंट। सेकंड कौन सा आता है हमारे पास, कैपिटल अकाउंट। एक करंट अकाउंट है और कैपिटल अकाउंट है। करंट अकाउंट के अंदर हम लोग क्या करते हैं, हम लोग गुड्स और सर्विसेज का ट्रांजेक्शन्स करते हैं, और कैपिटल अकाउंट के अंदर हम उन ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करते हैं जिसका इंपैक्ट हमारी एसेट्स एंड लायबिलिटी के ऊपर पड़ता है, जिसका इंपैक्ट हमारी एसेट्स एंड लायबिलिटीज के ऊपर पड़ता है। ठीक है, किसके ऊपर इंपैक्ट पड़ता है? हमारे एसेट्स एंड लायबिलिटी के ऊपर पड़ता है। अब फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट हमारी कंट्री के अंदर अगर देखी जाती है, और कितने की देखी जाती है, 32.4 बिलियन यूएस डॉलर की अगर फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट हमारे पास आती है, तो उसकी वजह से सबसे पहली चीज़ हमें क्या देखने के लिए मिलेगी कि भैया हमारे पास क्रेडिट होगा, यानी कि पैसा आएगा तो क्रेडिट है। यही लॉजिक हमारा करंट अकाउंट में भी चलता है और यही लॉजिक हमारा कैपिटल अकाउंट के ऊपर भी चलता है। पैसा आएगा तो क्रेडिट साइड पे दिखाया जाएगा और पैसा अगर जाएगा तो वो डेबिट साइड पर दिखाया जाएगा, राइट। नाउ अब पैसा तो आ रहा है, क्रेडिट तो हो रहा है, ठीक है, पहली बात तो ये है। और दूसरी, लेकिन इसकी वजह से हमारी लायबिलिटीज जो है वो भी इंक्रीज हो रही है, यानी कि अगर हम पैसा आ रहा है, राइट, इन्वेस्टमेंट अगर आ रही है तो इन्वेस्टमेंट के साथ साथ हमारी, अ, एसेट्स के अंदर भी रिडक्शन देखने के लिए मिलेगा और लायबिलिटीज इंक्रीज होती हुई नजर आएगी। तो एसेट क्यों रिड्यूस होगा? जब वो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट्स हमारी कंट्री के अंदर इन्वेस्ट करेंगे, किसी भी मान लेते हैं कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं, फिर कहीं पर भी इन्वेस्ट करते हैं, तो उसके बदले में वो क्या मांगेंगे? शेयर्स मांगेंगे। क्या मांगेंगे वो? शेयर्स मांगेंगे। तो यार इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? क्रेडिट साइड पे और कैपिटल अकाउंट पे, क्रेडिट साइड पे और कैपिटल अकाउंट पे, ये आंसर होना चाहिए इसका। नाउ लेट्स सी किसका आंसर जो है वो क्या दे रखा है। Now foreign portfolio investment in India in the financial year 23-24 will be recorded on the credit side. कहां पर दिखाया जाएगा? क्रेडिट साइड पे। किसके? कैपिटल अकाउंट के, करंट अकाउंट पे नहीं, कैपिटल अकाउंट के। अच्छा, करंट अकाउंट पे क्यों नहीं? क्योंकि करंट अकाउंट में तो हम लोग, अ, जनरली विजिबल ट्रेड और इनविजिबल ट्रेड की बात करते हैं ना, इसीलिए। Balance of payment account, it is recorded on the credit side. कहां पर रिकॉर्ड होगा? क्रेडिट साइड पे, as it results in the inflow of the foreign exchange. क्योंकि हमारे पास क्या आ रहा है? फॉरेन एक्सचेंज आ रही है, तो फॉरेन एक्सचेंज आने की वजह से इसको कहां दिखाया जाएगा? क्रेडिट साइड पे। Furthermore, such transactions are documented in the capital account as they reflect the change in the ownership of the financial asset. ठीक है, कहां पर दिखाया जाएगा? कैपिटल एसेट में। क्यों? क्योंकि हमारे जो एसेट्स है उस एसेट्स के अंदर क्या होगा? रिडक्शन होगा, तो ownership of the financial asset देखने के लिए मिलेगा between the resident of the country and the rest of the world. Resident और रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के बीच में आपको ये चेंज देखने को मिलेगा, राइट। अब ये तो अगेन बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट पॉइंट यहां पर देखते हैं और अगला क्या कहता है, state the meaning of balance of payment deficit. ये तो बहुत, अ, इजी सा क्वेश्चन है। What is balance of payment deficit, right? So जब हमारी autonomous, when are autonomous expenditures, when are autonomous expenditures are greater than हम are Autonomous expenditure, this is known as deficit. What do we call it? We call it deficit. इसी को ही डेफिसिट बोला जाता है। Now let us see क्या बोलता है। Uh, सो यहाँ पर हमें बताया गया है, क्या बताया गया है, balance of payment deficit occurs when autonomous receipts falls short of the autonomous payment during a fiscal year, right. तो हमारी जब ऑटोनॉमस पेमेंट जो है वो, uh, ज्यादा होती है एज कंपेयर टू रिसीट, तो उसको क्या बोला जाता है, ऑटोनॉमस ट्रांजैक्शंस, ठीक है। नाउ अगला question की बात करते हैं, और अगला question क्या कहता है, अगला question हमारे सामने ये रहा, और अगला question कहता है saving curve, saving curve can be derived, saving curve can be derived from consumption curve, ठीक है। Justify the statement citing valid steps with the help of well labelled diagram. आपको स्टेप्स बताने हैं और उसके बाद डायग्राम भी बनाना है। तो यार इसका जो अगर आप लोग डायग्राम बनाते हैं तो डायग्राम कुछ ऐसा बनता है, वो आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, राइट, ठीक है। कुछ ऐसा आपको डायग्राम देखने के लिए मिलता है। ये आपको दिखाता है कंजप्शन, ये आपको दिखाता है सेविंग कर्व, ठीक है। ये किसका, ये क्या है आपके पास, कंजप्शन कर्व है, ये सेविंग कर्व है, राइट। और यहाँ पर y is equal to C plus S, y is equal to C plus S, curve ऐसे बनता है। अब आइए यहाँ पर क्या बोला गया है कि आपको कर्व बताना है और उसकी पूरी की पूरी प्रोसेस बतानी। तो यार इस बार पता है क्या है, आपको प्रोसेस से बहुत ज्यादा मतलब इसमें देखने को question मिल रहे हैं। तो सबसे पहले देखो यहाँ पर, uh, given consumption curve C intersecting 45 degree line, इसको ब्रेक इवन पॉइंट भी बोला जाता है। अभी एक question हम लोगों ने ऑलरेडी इससे रिलेटेड पहले भी किया। तो क्या-क्या स्टेप्स हम लोगों ने यहाँ पर लिए। सबसे पहले take O A on the negative intercept on Y axis, है ना, यानी कि वाई एक्सिस पे इसको नेगेटिव इंटरसेप्ट के ऊपर लो, ये रहा, ठीक है, ये रहा ओ ए। ये हमारे पास क्या है, this is our X axis, ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये हमारे पास वाई एक्सिस है, ठीक है। ये हमारा नेग-, हमारा चला गया नेगेटिव साइड पे, तो ये ओ ए, ओ ए क्या हो गया, नेगेटिव इंटरसेप्ट हो गया, ठीक है। यहां से आपने क्या किया, सेविंग कर्व बनाया। सेविंग कर्व बनाया क्यों, क्योंकि इनिशियली जब आपकी इनकम जीरो होती है, ठीक है, तो आपकी सेविंग भी क्या होती है, जीरो होती है, ठीक है। और यहां पर ये आपको दिखा रहा है 45 डिग्री का, यहां पर क्या दिखाता है, y equal to C plus S का कॉन्सेप्ट। और ये आपका कंजप्शन है। कंजप्शन यहां से क्यों शुरू होती है, because it shows autonomous consumption. क्या दिखाता है ये, यहां पर ऑटोनोमस कंजप्शन दिखाता है, it shows autonomous consumption and it is represented by C, A C बोल लो या फिर सी बार बोल लो आप, ठीक है, सी बार से दिखाते हैं हम लोग इसे।
राइट। तो यहाँ पर, यहाँ पर यानी कि कंजप्शन जब इनकम बढ़ेगी भी तो पर्सन क्या करेगा, कंजप्शन करेगा। लेकिन जैसे ही एक पर्टिकुलर पॉइंट के बाद उसकी इनकम बढ़ती है तो उसका जो ओवरऑल, अ, सेविंग है वो इंक्रीज होना शुरू हो जाता है जैसे जैसे इनकम बढ़ती है, और कंजप्शन जो है, जो कंजप्शन है वो क्या होना शुरू हो जाता है, डिक्रीज होना शुरू हो जाता है। Consumption start following, right. Consumption क्या होना शुरू हो जाती है, गिरना शुरू हो जाती है। अब यहाँ पर देखो क्या बोला गया है, अब अपन को ये पॉइंट्स जो है वो एक्सप्लेन करने हैं, इनको लिख सकते हैं आप लोग अपने पॉइंट्स में। तो देखो क्या कहता है, taking O A as the negative intercept on y axis equals to OC autonomous consumption having positive intercept on the y axis. OC यानी कि, अ, जो हमारे पास, अ, पॉजिटिव इंटरसेप्ट दिखाएगा ये, है ना, वाई एक्सिस के ऊपर, यानी कि ये, ये कहना चाह रहा है, अगर आप लोग समझ पा रहे होंगे तो आप लोगों को एक चीज़ समझ में आएगी कि OA जो है ये नेगेटिव इंटरसेप्ट है। क्यों? क्योंकि ये हमारे एक्सिस से क्या है, नीचे है, इसलिए क्या बता रहे हैं नेगेटिव इंटरसेप्ट। जबकि ये वाला जो कर्व है ये कहाँ बना है, ऊपर बना है, तो ये कैसा दिखा रहा है, पॉजिटिव इंटरसेप्ट दिखा रहा है। एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के साथ है पॉजिटिव साइड पे, तो positive intercept, this shows negative intercept, right. और सेविंग नेगेटिव क्यों है, मैंने इसका रीजन आपको ऑलरेडी बताया। तो देखो यहां पर क्या कहता है, नेक्स्ट कहता है draw a perpendicular from point B where y is equal to c intersecting the x axis at B whereas S is equal to 0 which is another point on the saving curve. Join point A to point B extending the line till point S to get the saving curve AS, है ना। हमें क्या मिलेगा यहाँ पर, सेविंग कर्व मिलेगा, और वो सेविंग कर्व क्या होगा हमारा, AS देखने के लिए मिलेगा। ठीक है सर, यही बात यहां पर भी लिखी गई है, दोनों जगह पे यही बात है। ठीक, अब नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। कैसा क्वेश्चन दे रखा है, ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन दे रखा है, आसान सा क्वेश्चन है अभी। फॉर टू हाइपोथेटिकल इकोनॉमीज, दो हाइपोथेटिकल इकोनॉमीज बता रखी है हमें, एक इकोनॉमी हमारे पास ए है और एक इकोनॉमी हमारे पास पी है। The value of the marginal propensity to consume, MPC की वैल्यू आपको दे रखी है कितने, 0.6 दे रखी है और 0.8 दे रखी है, ठीक है, रिस्पेक्टिवली। ठीक है, दो सिचुएशन के लिए है, यानी कि ए वाले के लिए आपकी जो मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू, uh, कंज्यूम है वो 0.6 है और मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव कितना है, 0.8 है। Assuming for both the economies autonomous consumption C bar to be 40 crore and investment expenditure to be 100 crore. Investment expenditure कितना है आपके पास, 100 करोड़ का है। ऑटोनॉमस कंजप्शन यानी कि सी बार कितना है आपके पास में, सी बार आपके पास में दे रखा है 40 करोड़। आपके पास ओवरऑल इन्वेस्टमेंट आपको बता रखी है, कितने की बता रखी है भैया, 100 करोड़ की इन्वेस्टमेंट आपको बता रखी है। We have investment of 100 crore, saving of, uh, 40 crore. Now break even level Break even level of income for economy A. A वाली इकोनॉमी के लिए आपको ब्रेक इवन लेवल बताना है। तो ब्रेक इवन लेवल के लिए क्या होगा, Y is equal to C, right. पहले वाले केस के अंदर क्या होगा, देखो यहाँ पर आ जाओ, फटाफट से देख लेते हैं इसको कैसे बता रखा है। देखो भैया, सबसे पहले आपको यहाँ पर ऑटोनॉमस कंजप्शन सी बार दे रखी है, कितने की, 40 करोड़ की। आपको इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर दे रखा है 100 करोड़ का। ऐसे ही आपने इस question को करना है। इकोनॉमी के लिए मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम आपको दे रखी है 0.6, marginal propensity to consume second economy के लिए रखी है बी। ब्रेक इवन पॉइंट के ऊपर जैसे मैंने, जैसे मैंने आपको बताया वो होता है y is equal to C. क्या होता है, y is equal to C consumption. तो हमें पता है कि y is equal to C का मतलब क्या हुआ, y is equal to C मतलब कंजप्शन। कंजप्शन के अंदर दोनों टाइप की consumption, autonomous consumption plus induced consumption दोनों आएगी। तो y is equal to autonomous consumption हो गया C bar plus zero, uh, plus marginal propensity to consumed multiplied by y, यही होता है हमारा फॉर्मूला। और अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं तो y is equal to 40, autonomous consumption कितने की है, 40 की है, और पहली वाली इकोनॉमी के लिए मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कितना है, 0.6। Y की वैल्यू हमें यहाँ से निकालनी है, है ना, इनकम की वैल्यू निकालनी है। तो y is equal to कितना हो जाएगा ये 0.4 is equal to 40, और y की वैल्यू कितनी हो जाएगी 40 डिवाइडेड बाय 0.4, और जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, 100 करोड़, 100 करोड़ आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 100 करोड़ आ जाएगा। सेकंड वाली इकोनॉमी की अगर बात करते हैं तो सेकंड वाली इकोनॉमी के अंदर इन्वेस्टमेंट दे रखी है। सिंपल सी बात है, क्या बता रखा है वहां पर, इन्वेस्टमेंट बता रखा है 100 करोड़ रुपए का। यहाँ पर देखो तो क्या कहता है यहाँ पर, and investment expenditure of assuming for both the economics autonomous consumption to be 40 crore and investment expenditure to be 100 crore. ठीक है, अब इस वाले केस के अंदर क्या होगा, अगेन सेम फॉर्मूला आप लोग अप्लाई करोगे, राइट, लेकिन यहाँ पर इनकम क्या होगी, सी प्लस आई होगी। So Y is equal to C, C means C bar plus marginal propensity to consume multiplied by Y plus investment. Y is equal to autonomous consumption. Autonomous consumption second वाली इकोनॉमी के लिए हमें दे रखी है क्या यहाँ पर, हमें सेकंड वाली इकोनॉमी के लिए यहाँ पर बोल रखी है क्या, ऑटोनॉमस कंजप्शन 40 ही है, ठीक है। मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव अलग है, बस। एमपीसी कितना है, 0.8 मल्टीप्लाइड बाय वाई प्लस इन्वेस्टमेंट कितने की है, 100 करोड़ की। तो y is equal to 40 plus 100 140, 0.8 y। So y is equal to 140 divided by 0.2, यहां से हटाओ 700 करोड़।
कितना आना चाहिए? 700 करोड़ आना चाहिए। ये रहा, इट शुड बी 700 करोड़। यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप मार्किंग है, कैसी है? स्टेप बाय स्टेप मार्किंग है, तो आपने आंसर्स भी कैसे करने हैं यहाँ पर सारे स्टेप बाय स्टेप करने हैं। नेक्स्ट आपके पास question दे रखा है और question क्या कहता है, read the following text carefully. दी गई स्टेटमेंट्स को जरा ध्यान से समझिए। Union finance minister stated that investment in infrastructure and productive capacity have a large multiplier impact on growth and employment, and in the view of this, capital investment outlay is being proposed to increase steeply in the budget 23-24 by 1000 crore. तो यहाँ पर क्या बोला गया कि फाइनेंशियल मिनिस्टर ने, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने बोला कि इन्वेस्टमेंट जो है इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर और प्रोडक्टिव कैपेसिटी के ऊपर इसका बहुत मल्टीप्लायर इंपैक्ट होता है ग्रोथ और एम्प्लॉयमेंट के ऊपर, है ना। इन्वेस्टमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर करते हैं, प्रोडक्टिविटी बढ़ाते हैं, तो उसकी वजह से काफ़ी इंपैक्ट देखने के लिए मिलता है, जिसकी वजह से हमारा बजट जो है उसको बोला गया कि 1000 करोड़ से हम लोग बढ़ा देंगे। हमें कॉमन अंडरस्टैंडिंग, हमें क्या बताना है, हमें बताना है कि कैसे इंक्रीज जो है इन्वेस्टमेंट के ऊपर, right, investment on the national income assuming the marginal propensity to save as 20%। इस टेक्स्ट के बेसिस पर और इसकी कॉमन अंडरस्टैंडिंग के हिसाब पर मुझे ये बताना है कि कैसे जो पूरी प्रोसेस है इंक्रीज की इन्वेस्टमेंट के ऊपर, नेशनल इनकम के ऊपर, जब हमें मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव अगर दे रखा है, अगर हमें मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव बोल दिया 20% है तो क्या इंपैक्ट पड़ेगा। आज देखते हैं यहाँ पर, देखिए sir, the working process of the increase in the investment on the national income is based on the assumption that one expenditure is another's income, है ना, एक का खर्चा दूसरे के लिए क्या होता है, उसकी इनकम होती है। So in round 1, the investment in infrastructure undertaken by the government of 1000 crore will generate an additional income of like amount 1000 crore since marginal propensity to save is 0.2. So MPC is equal to 0.8. It will lead to an increase in the consumption expenditure of 800 and saving by 200 crore. यार ये क्या कहना चाह रहा है, मतलब ये पूरी कुल मिला के बात क्या है कि अगर गवर्नमेंट 1000 करोड़ रुपए अगर इन्वेस्ट करेगी तो गवर्नमेंट का तो 1000 करोड़ का खर्चा है, लेकिन ये किसी के लिए इनकम है। उस इनकम के अंदर भी अगर आप लोग बात करेंगे तो कहता है अगर मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव हमारी 20% है, यानी कि 200 करोड़ तो हमें सेव होते हुए नजर आएँगे, लेकिन मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम कितनी है हमारी 80% हो जाएगी, that will be 800 crore, right. So as one's expenditure is another's income, an increase in the consumption expenditure result in an increase in the income by 800 crore in the subsequent round. This process continued till that sum of the change in the saving becomes equals to the change in the investment. ये कब तक चलेगा? जब दोनों का चेंज जो है वो बराबर ना हो जाता। देखो यहाँ पर ध्यान से समझना, राइट। यहां पर देखो इन्वेस्टमेंट कितने की है, 1000 करोड़ की है। इनकम कितने से बढ़ा, 1000 करोड़ से। कंजप्शन कितने से बढ़ा, 800 से। सेविंग कितने से बढ़ गई, 200 से। अब now this consumption become the income, right, next time. तो ये पूरी की पूरी प्रोसेस ऐसे ही चलेगी। आपने अगर बैंकिंग के अंदर मल्टीप्लायर का कॉन्सेप्ट देखा है, कुछ उसी तरह से ये कॉन्सेप्ट भी जो है यहाँ पर काम करता है। तो यहाँ पर अगर आपको इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर निकालना है तो आपको पता चल जाएगा कि इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर का फॉर्मूला क्या होता है, वन अपॉन एमपीएस होता है। और हमें पता है कि एमपीएस प्लस एमपीसी दोनों की वैल्यू क्या होती है, 1 होती है। तो हम लोग कह सकते हैं कि मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम क्या हो जाएगा, 1 माइनस एमपीएस हो जाएगा, ठीक है। या फिर हम लोग कह सकते हैं कि एमपीएस की जगह हम लोग लिख सकते हैं क्या, 1 माइनस एमपीसी, ठीक है। एमपीएस की जगह पे हम लोग क्या कर सकते हैं, 1 अपॉन एमपीसी लिख सकते हैं। तो ये हो गया 1 upon 1 minus MPC is equal to 1 upon 1 minus 0.8, that is 1 upon 0.2। यहां से हटाओ 5 टाइम्स, क्या आएगा, 5 टाइम्स आएगा। तो इसलिए क्या बोलता है यहां पर देखो, कहता है 10, the above schedule indicate that an increase in investment delta I of 1000 crore lead to a total increase in national income by 5000 crore. तो हमारी नेशनल इनकम कितने से बढ़ गई, यानी कि 1000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट की वजह से ओवरऑल जो हमारी इनकम बढ़ने वाली है वो कितने से बढ़ने वाली है, 5000 करोड़ रुपए से बढ़ने वाली है। और 5000 करोड़ रुपए से क्यों बढ़ने वाली है, इसके पीछे का रीजन क्या बताया कि भैया एक का जो खर्चा है वो दूसरे के लिए क्या होगा, इनकम के तौर पर रिप्रेजेंट होगा, ठीक है। चलिए now let us see the next question. अगला क्वेश्चन देखते हैं। और अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन एक स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट के फॉर्म में एक क्वेश्चन है। Read the following text carefully. As a society is developed from hunters and gatherers, the material needs of human beings increased to build a house, wear clothes, make weapons and implement it. Since these needs could not be produced individually, people had to purchase them from the others. These purchases, for example, were paid initially by barter, a leather skin cloak for a spear. As barter has its limit, how many cloaks for a spear? Barter got standardized in terms of metals or cowrie shells. Now, people knew the value of both the cloak and the spear in the terms of bronze or cowrie shells. This was still barter, as both bronze and shells has intrinsic value. Shells was designed for their beauties. This system evolved over the time. Metal currencies, gold and silver coinage were the offshore of these systems where they had the features of barters. Both gold and silver has the intrinsic value as well as money. They were standardized for representations of value. In respect of the money, two facts emerged historically. यानी कि मनी से आपको एक केस स्टडी दे दी है भैया, मनी चैप्टर से आपको केस स्टडी दे दी है।
राइट, क्या दे दिया आपको? केस स्टडी दे दी है। So in respect of the money, two fact emerged historically that money has taken the form of either commodities which have intrinsic value or terms of debt instruments. Now the second point over here is that money is usually issued by sovereign or a central bank as it is the representative, as it is the representative. बिल्कुल सही बात है ये भी। So in modern economics, currency is a form of money that is issued exclusively by some competent authority. Central bank के द्वारा इशू की जाती है। It is a liability of the issuing central bank and assets of the holding public. Currency is issued in paper or polymer form, but the form of currency is not is defining its character. So in the recent past, the Reserve Bank of India issued central bank digital currency CBDC. A CBDC is the currency issued by the central bank in digital form. It serves all the purpose of the paper currency in the different forms. The introductions of the CBDC has the potential to provide significant benefits such as reduced dependency on cash, lower transaction cost, reduced settlement risk. Introduction of CBDC would probably lead to a more robust, efficient, trusted, regulated payment po-, option. There are associated risks such as cyber attack and technology preparedness, but they need to be carefully evaluated against the potential benefit. Now, on the basis of the given text and common understanding, answer the following questions. ठीक है, अब देखो इतना बड़ा, इतना बड़ा पैराग्राफ और उस पैराग्राफ के अंदर question देखो आप, दो question है तीन तीन नंबर के, यानी कि छह मार्क्स का ये question है। जनरली छह मार्क्स का question जो है वो आपकी नेशनल इनकम से देखा जाता है, लेकिन यहाँ पर मनी से भी पूछ रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि कहीं से भी पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं कि आपने स्पेसिफिकली कुछ और ही प्रिपेयर करना है। Over the centuries money has evolved in the various forms. In the light of the given statement, state and discuss briefly any two forms of money. Money के फॉर्म बताने हैं, कैसे कैसे फॉर्म्स ऑफ मनी है हमें पता है, राइट। फॉर्म्स ऑफ मनी की बात करें तो हमारे पास फियाट मनी है, फिड्यूसरी मनी है, है ना, ये सारी चीज़ें हम लोगों को पता है। Various economists has formed a strong opinion that in the modern time digital currencies like CBDC is quite essential. However, it comes with its own benefits and potential risk. Do you agree with the given statement? Give valid argument in the support of your answer. तो आपको इसका आंसर बताना है कि क्या आप इस चीज़ से वैलिडेट करते हैं कि सही बात है ये। जैसे कि अब हमारे पास क्रिप्टो करेंसी का भी कॉन्सेप्ट आ चुका है, हमारे पास ई पेमेंट्स के कॉन्सेप्ट आ चुके हैं, तो डिजिटल करेंसी जो है वो फ़ायदेमंद है या नुकसानजनक है, ये बात कहता है। आइए देखते हैं इसे भी, और बहुत ही मतलब आसान सा question है ये, राइट। तो कैसे कैसे है हमारे पास, तो कहता है the evolution of the money has taken place over the centuries in different form. पहले हमारे पास मेटल करेंसीज हुआ करती थी, मेटल करेंसीज के अंदर गोल्ड और सिल्वर कॉइन्स, राइट, जिनकी इंट्रिंसिक वैल्यू उसी के फेस वैल्यू के बराबर हुआ करती थी, राइट। और इसी को ही हम लोग क्या बोलते थे, आप लोग कमेंट करके बताएँगे मुझे। जब फॉर्म्स ऑफ मनी की हम लोगों ने बात करी थी तो जिसको हम लोग फुल बॉडीड मनी, अगर मैं आपको बोल रहा हूँ, है ना, बता ही दिया मैंने, फुल बॉडीड मनी होता है हमारे पास, क्रेडिट मनी हमारे पास रहता है। फुल बॉडीड मनी के अंदर क्या होता है, जो इंट्रिंसिक वैल्यू है मेटल की वो बराबर होती है किसके, फेस वैल्यू के। तो were use for the economic transactions as this were used as standard for representations of the value. Now second point अगर आप लोग यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर देखोगे आप paper currency, currency is issued in the forms of polymer for the central bank. यहाँ से आंसर देना है आपने ऊपर वाले question को देखते हुए। So it is liability of the issuing central bank as the asset of the holding public. Second, आपके पास वो सीबीडीसी का question पूछा गया आपसे, है ना, तो उसके अंदर आपने बताना था, तो क्या कहता है, yes the introduction of CBDC providing significant benefit such as reduced dependency on cash, lower transaction cost and reduced settlement risk. It lead to a more robust, efficient, trusted and regulated payment option. However, there are associated risks such as cyber attack, technology preparedness, but they need to be carefully evaluated against the potential benefit. लेकिन हम लोगों को क्या करना है, उसको potential benefit के अकॉर्डिंग मेजर करना है, उसको समझना है कि उसकी क्या-क्या पोटेंशियल बेनिफिट देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो यानी कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो इस question का आंसर आप लोगों को कहाँ से करना है, ऊपर दिए गए question से ही आप लोगों को करना है, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट question आपके पास क्या है, नेक्स्ट question आप सब लोगों के पास में, on the basis of the following hypothetical data, एक सिचुएशन दे रखी है, 20-23 का डाटा दे रखा है, नॉमिनल जीडीपी हमें दे रखी है, नॉमिनल जीडीपी को एडजस्ट किया गया बेस प्राइस के साथ में 40 और 45। Percentage change in the real GDP product in the year 23 and using 2020 as the base year, 2020 को बेस ईयर मानो और इसके हिसाब से चेंज बताओ। तो आसान सी बात है, इसमें भी कुछ बड़ी बात नहीं है। तो सबसे पहले आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, परसेंटेज चेंज। तो परसेंटेज चेंज क्या होगा, change in real GDP divided by base year, divided by base year. और बेस ईयर क्या मानना है आप लोगों ने, 2020, 2020 को मानो बेस ईयर, ठीक है। अब इसको सॉल्व करके देखते हैं, यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर सॉल्व करके भी बताया होगा इसे, आ जाओ यहाँ पर देखिए परसेंटेज चेंज कितना है रियल जीडीपी के अंदर, तो बोलता है change in the real GDP into hundred divided by real GDP, ठीक है, 4500 माइनस 4000, और बेस किसको माना है 2020 को, तो यानी कि 4000, तो 4500 माइनस 4000 डिवाइडेड बाय 4000 मल्टीप्लाइड बाय 100 कितना आया 12.5%। कितना आएगा ये 12.5% आएगा। बेसिक है, कैसा है ये? बेसिक है। क्यों है? राइट, रियल जीडीपी नॉमिनल की बात कर रहे हैं, बेस के साथ एडजस्ट करेंगे तो 4500 माइनस 4000, और बेस क्या लेना, 2020 लेना है तो 4000, ठीक है। Next question, calculate the percentage change in the, the public, ये तो हो गया हमारा, the public investment on the construction of a multi lane flyover may reduce traffic congestions. On the basis of the above statement discuss its likely impact on the gross domestic product and welfare in the economy. ये वेलफेयर ऑफ द इकोनॉमी से क्वेश्चन है यार। देखो यहाँ पर क्या कहता है, the public investment on the construction of a multi lane flyover may impact the gross domestic product positively. क्या होगा? पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ेगा। क्यों पड़ेगा पॉजिटिव इंपैक्ट? फ्लाईओवर्स अच्छे होंगे तो ट्रांसपोर्टेशन आसानी से हो पाएगा, कन्वीनियंट होगा, एफिशिएंट होगा। So good quality of infrastructure like efficient transport system generally attract high investment in an economy, ना। तो हर कोई इन्वेस्ट करना चाहेगा इकोनॉमी के अंदर, तो पॉजिटिव एफिशिएंट इंपैक्ट देखने के लिए मिलेगा और जिसकी वजह से एम्प्लॉयमेंट बढ़-, बढ़ती हुई नजर आ सकती है आपको इकोनॉमी के अंदर। Reduction in the travel time, lower average transportation cost, cost consequently it may increase the well-beings of the citizens. यानी कि ओवरऑल होलिस्टिकली हमारे जो सिटीजन्स हैं उनको बहुत ज़्यादा फायदा यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाला है। Now the second point is, now the second point is basis of classification of the final goods into consumption and capital goods depends upon the economic nature of its use. बिल्कुल सही बात है। Depend, uh, defend और refute the statement with the help of the suitable example. तो कहता है अगर मैं क्लासिफाई करता हूँ फाइनल गुड्स को कंजप्शन और कैपिटल गुड्स के कैटेगरी के अंदर, तो कहता है वो उसके यूज के ऊपर डिपेंड करता है। बिल्कुल सही बात है। अब जब भी गुड्स की अगर हम बात करते हैं तो कंजप्शन गुड्स को जनरली कंज्यूमर्स के द्वारा कंज्यूम किया जाता है, जिनके ऊपर वो कंजप्शन एक्सपेंडिचर करते हैं, जबकि कैपिटल गुड्स को कंज्यूम किया जाता है किसके द्वारा, हमारे इन्वेस्टर्स के द्वारा, जिसके ऊपर वो इन्वेस्टमेंट एक्सपेंडिचर करते हैं। Natural calamities in the hill states of India has led to the massive destruction of the capital assets. अब पहाड़ी राज्यों में कहता है कि अगर, अ, बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो उसकी वजह से कैपिटल एसेट के ऊपर डिपेंड देखने को मिलता है impact. Identify the type of loss, depreciation और loss, capital loss indicated in the aforesaid statement, give valid reason to support it. तो कहते हैं डेप्रिसिएशन है क्या? नहीं, दिस इज नॉट डेप्रिसिएशन, इसको डेप्रिसिएशन नहीं बोला जाता है। क्यों? क्योंकि डेप्रिसिएशन सो एसेट की यूसेज की वजह से उसकी वैल्यू में गिरने का, गिरना बोला जाता है, लेकिन यहाँ पर डेप्रिसिएशन थोड़ी हो रहा है, राइट? यहाँ पर तो एसेट ही खत्म हो रहा है, तो this is not depreciation. Now let us try to understand this. The given statement is defended, right? Consumption goods are those goods that directly satisfy the wants of the consumer, whereas capital goods are those goods that are used for further production. A good can be considered as a consumption goods or a capital goods. It depends upon the economic nature of its use. Example, machine purchased by a household can be classified as a consumption goods, whereas machine purchased by a firm, example sewing machine. Sewing machine purchased by a tailor will be considered as an capital goods, whereas sewing machine purchased by a Household will be considered as a consumer goods. The massive destructions of capital assets caused by the recent natural calamities in the hill stations of Himachal Pradesh and Uttarakhand has considered as a capital loss. क्या माना जाएगा इसे? कैपिटल लॉस माना जाएगा, ना कि डेप्रिसिएशन। बताया अभी, capital loss lead to the loss in the value of the fixed asset due to unforeseen circumstances like natural, uh, calamities, theft, fire, या फिर कुछ ऐसे इंसिडेंट हो जाते हैं जिसकी वजह से एसेट चोरी हो जाता है, एसेट में आग लग जाती है, राइट, तो उसको यहाँ पर कंसिडर किया जाएगा। ओके, अब इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो है वो one of the easiest unit है और आप लोग चाहें तो इसके अंदर मैक्सिमाइज कर सकते हैं अपने स्कोर को। तो आप लोगों को सिंपली क्या करना है, आप लोगों को सिंपली ज़्यादा से ज़्यादा चैप्टर्स को बार बार पढ़ना है, रिवाइज करना है, है ना। यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ में सॉल्यूशन डिस्कस करने आया हूँ और साथ ही साथ में ये भी बताने आया हूँ कि यार देखो cbse जो है वो आप लोगों से कैसे एक्सपेक्ट करता है कि आपको आंसर करने हैं और किस बेसिस पर आपको मैक्सिमम मार्क्स जो यहाँ पर मिलते हैं। अब देखो यार यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा है वो पहला क्वेश्चन क्या है, read the given image carefully. और यहाँ पर जो इमेज दे रखी है वो फंक्शंस ऑफ एनवायरनमेंट की इमेज है और क्या-क्या फंक्शन जो है वो एनवायरनमेंट परफॉर्म करती है, एसिमुलेट करती है वेस्ट को, प्रोवाइड करती है रिसोर्सेज को हमें, और इसके अलावा और क्या-क्या एनवायरनमेंट जो है वो हमें प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो आपके पास ऑप्शन में यहाँ पर क्या-क्या देखने के लिए मिल रहा है। ऑप्शन के अंदर यहाँ पर कहता है choose the correct options which indicate the combination of the vital functions performed by the environment. क्या-क्या वाइटल इंपॉर्टेंट फंक्शंस जो है वो एनवायरनमेंट के द्वारा परफॉर्म किए जाते हैं। क्या ये लाइफ को सस्टेन करती है, क्या ये एस्थेटिक सर्विसेज हम लोग को देती है, जनरेट करती है वेस्ट को, प्रोवाइड करती है सिर्फ और सिर्फ रिन्यूएबल रिसोर्सेज को। तो वेस्ट जनरेशन जो है वो एनवायरनमेंट का फंक्शन नहीं हो सकता है। ओनली रिन्यूएबल रिसोर्सेज को हमें प्रोवाइड करके दे ऐसा भी नहीं है, नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज जो है वो भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो पहला और दूसरा जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा, और पहला और दूसरा सही आंसर होने का मतलब है कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल इसके अंदर आप लोग को सही आंसर के तौर पर देखने के लिए मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर बिल्कुल इसका सही आंसर होगा। अब एग्जाम के अंदर जब आपको आंसर करना है तो आपको इसका आंसर कैसे करना है, आपको आंसर करना है सॉल्यूशन टू क्वेश्चन नंबर 18। और सॉल्यूशन क्या है यहाँ पर, सॉल्यूशन है आपका ए, और ए सॉल्यूशन क्या कहता है यहाँ पर, ए सॉल्यूशन यहाँ पर आप लोग को प्रोवाइड करता है क्या, ये वाला ऑप्शन। दोनों ऑप्शन आपको लिखने हैं, sustain lives and provide aesthetic services. Aesthetic services का मतलब that basically enhances the beauty of the nature, right. Next हमारे पास क्वेश्चन है विजुअली इंपेयर्ड कैंडिडेट्स के लिए, और क्वेश्चन क्या कहता है, for visually impaired candidates identify which of the following is not. अब ये देखो, ये वर्ड्स बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से आप लोग को ध्यान रखने हैं, क्योंकि यही वर्ड्स जो है वो थोड़ा सा टेक्टिकल हो जाते हैं और बच्चों के लिए थोड़ा सा दिक्कत बना देते हैं। क्यों? क्योंकि यार हम लोग कई बार क्या करते हैं इसके अंदर, कई बार इन चीज़ों को नहीं पढ़ते हैं और गलत आंसर मार्क कर देते हैं। Is not a correct function of the environment. कौन कौन सा यहाँ पर दिया गया जो फंक्शन नहीं है, है ना। Elimination of waste, sustenance of life, provide aesthetic services, तो सस्टेन भी करती है लाइफ को, एस्थेटिक सर्विसेज भी प्रोवाइड करती है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एलिमिनेट करे वेस्ट को ये नहीं है। एलिमिनेशन ऑफ वेस्ट जो है वो करेक्ट फंक्शन नहीं है, क्योंकि जो वेस्ट जनरेट हो जाता है वो इतनी आसानी से इन्वायरमेंट चाहकर भी उसे क्या नहीं कर पाती, एलिमिनेट नहीं कर पाती है, राइट। इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो होना चाहिए वो इसका राइट आंसर होना चाहिए। A should be the right answer to this question. अब आइए cbse के आंसर भी एक बार यहाँ पर देख लेते हैं कि cbse क्या कहता है कि इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं तो पहले का आंसर होगा फर्स्ट एंड सेकंड, और फर्स्ट और सेकंड का मतलब यहाँ पर क्या है, फर्स्ट और सेकंड का यहाँ पर मतलब है सर, फर्स्ट और सेकंड का मतलब है यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए। पहले वाले का क्या है, ऑप्शन नंबर ए है, और सेकंड वाले का क्या है, ओनली ए होना चाहिए, यानी कि ए वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर सही होगा, जो कि बिल्कुल यहाँ पर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास देखने के लिए मिलता है क्वेश्चन नंबर 19। और क्वेश्चन नंबर 19 क्या कहता है, read the following statement carefully. दी गई स्टेटमेंट को केयरफुली समझो और बताने की कोशिश करो। पहली स्टेटमेंट कहती है the British policies led to the collapse of India's world famous handicraft industries. बिल्कुल, तो ब्रिटिशर्स ने बेसिकली क्या किया था, अपनी इंडस्ट्रीज को प्रमोट करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, अपनी इंडस्ट्रीज को ग्रो करने के लिए यहाँ से वो क्या किया करते थे, एक्सपोर्ट किया करते थे रॉ मटेरियल का, और वहाँ से फिनिश गुड्स बनाकर इंडिया के अंदर डंप कर दिया करते थे। उसके पीछे का मेन इंटेंशन क्या था, मेन रीजन क्या था, तो मेन रीजन उसके पीछे का बताया जाता है कि भैया जो इंडिया की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री थी उनको ग्रो करने से रोका जा सके। इंडिया की हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री को ग्रो करने के पीछे जो सबसे बड़ा योगदान था वो योगदान किसका था, that was the royalties of that time, है ना, जो राजा वगैरह हुआ करते थे उनके पीछे, राइट। नेक्स्ट स्टेटमेंट कहती है हमारे पास, during the colonial rule in India the contribution of the industrial sector to gross value added increased significantly. तो कॉलोनियल रूल के द्वारा यानी कि ब्रिटिश रूल के द्वारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर जो ग्रॉस वैल्यू एडेड है वो बहुत ज़्यादा तेजी के साथ इंप्रूव करा या फिर इंक्रीज करा, जो कि बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। तो इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ पहली स्टेटमेंट सही होनी चाहिए। तो statement one is true and statement two is false. Statement पहली सही है, दूसरी फॉल्स है, बिल्कुल सही है, यही आंसर होना चाहिए इसका। इसका मतलब कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो नाइनटीन्थ क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही बात है, ऑप्शन नंबर ए स्टेटमेंट पहली सही है और स्टेटमेंट दूसरी यहाँ पर फॉल्स है।
नेक्स्ट question देखते हैं और नेक्स्ट question है question number twenty. Question number twenty क्या कहता है आप लोगों से? कहता है read the following statement, assertion and reason, choose the correct options from the given below. यहां से आपने आंसर चूज करना है। The Education Commission 1946 had recommended that at least 4% of the gross domestic product to be spent on education. 4% जो है वो क्या होना चाहिए, एजुकेशन के ऊपर स्पेंड होना चाहिए। एजुकेशन कमीशन ने ऐसा बोला था 1964-1966 के अंदर। नेक्स्ट कहता है the union and state government have been stepping up expenditures in the education sector over the year to fulfill the objective of attaining the cent percent literacy. Cent percent literacy का मतलब क्या है, यहाँ पर 100% लिटरेसी को लेकर आने की बात की जाती है, यानी कि हर कोई, अ, साक्षर बने, हर कोई एजुकेटेड बने, उसको, अ, एजुकेटेड बनाने का हर किसी को प्रयास यहाँ पर सरकार के द्वारा किया जा रहा है। तो यार देखो, बहुत असर्शन और रीजन जो है वो सही है और रीजन करेक्टली एक्सप्लेन करता है असर्शन को, नहीं, दोनों असर्शन और रीजन सही है बट रीजन सही तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर रहा है। असर्शन सही है, रीजन गलत है, और असर्शन फॉल्स है, रीजन सही है। ये बिल्कुल सही बात है। या कि 1964-66 की अगर बात की जाए तो वहाँ पर, अ, 4% एजुकेशन के बारे में बात नहीं की गई थी। इनिशियल फेसेस पर वहाँ पर बात हुई थी कि इनिशियल फेसेस पर हम लोग एक, अ, पर्टिकुलर जैसे कि 1% 2% के आसपास उस समय पर बातचीत थी, बिल्कुल 6% की बात नहीं थी, लेकिन हाँ 100% के ऊपर बात बिल्कुल की जा रही है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी जो है वो यहाँ पर सही होना चाहिए। तो भैया ट्वेंटियथ question का जो राइट आंसर होना चाहिए वो ऑप्शन नंबर डी होना चाहिए। अब देखते हैं ये क्या कहता है, यहाँ पर भी असर्शन ए जो है वो फॉल्स है जबकि रीजन सही है। नेक्स्ट question हमारे पास है question number twenty six, uh, twenty one, और 21 question क्या कहता है, in the post independence era the policy makers of India adopted an economic system that fundamentally implies the coexistence of dash and dash. Post independence यानी कि इंडिपेंडेंस के बाद पॉलिसी मेकर्स ने जो भारत के थे उन्होंने एक इकोनॉमिक सिस्टम के बारे में बात करी जो कि किस किस के बारे में बात करता था, तो उसके अंदर बात की जाती थी कि भैया हम हमारे पास पब्लिक सेक्टर भी होगा और साथ ही साथ में प्राइवेट सेक्टर भी होगा, दोनों की बात की जाती है। तो स्मॉल और लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज के बारे में बात नहीं की गई थी, स्मॉल और मीडियम स्केल इंडस्ट्रीज के बारे में भी बात नहीं हुई थी, पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के बारे में, प्राइवेट एंड फॉरेन सेक्टर के बारे में, तो उस पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर के बारे में बात करी थी कि पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों का ही एग्जिस्टेंस वहां पर होना चाहिए। पब्लिक सेक्टर क्या करेगा, पब्लिक सेक्टर लीड करेगा, जबकि प्राइवेट सेक्टर क्या करेगा, इनिशियल फेसेस पर फॉलो करेगा पब्लिक सेक्टर की पॉलिसीज को। यहां पर यह बात की गई थी। अब इसका आंसर देख लेते हैं एक बार कि 21 question का आंसर क्या बोलता है, सी आंसर बोलता है यहां पर, ठीक है, पब्लिक एंड प्राइवेट सेक्टर दोनों। Now we have the question number 22। 22 question क्या कहता है, the institutional structure of rural banking in contemporary India consist of a set of multi agency institutions namely. कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस की बात की जाती थी, राइट, जो, अ, इंडिया का जो रूरल बैंकिंग की अगर बात की जाए आज के प्रेजेंट इंडिया में, कंटेम्प्रेरी इंडिया का मतलब है प्रेजेंट इंडिया के अंदर, राइट, कौन कौन से इंस्टीट्यूशंस है, आरआरबीज है हमारे पास, यानी कि रीजनल रूरल बैंक्स की बात यहाँ पर की जाती है।
हमारे पास कोऑपरेटिव बैंक्स की बात यहाँ पर की जाती है, हमारे पास लैंड डेवलपमेंट बैंक्स जिसको कि आप एलडीबी के नाम से भी जानते हैं, और कमर्शियल बैंक्स की बात यहाँ पर की जाती है। तो चारों टाइप के बैंकिंग सिस्टम की बात जो है वो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलती है प्रेजेंट टाइम के अंदर। इसका मतलब कि चारों ही इसका सही आंसर होना चाहिए, जो कि ऑप्शन नंबर डी है। ऑप्शन नंबर डी जो होना चाहिए वो इसका बिल्कुल सही आंसर होना चाहिए। अब ऑप्शन नंबर डी अगर आप लोग चेक करेंगे तो ऑप्शन नंबर डी आपको देखने के लिए मिल जाएगा क्या, first second third fourth twenty seventh का, ट्वेंटी टू का, तो वो क्या है, ऑप्शन नंबर डी है। नेक्स्ट question 23 question है और 23 क्वेश्चन आप सब लोगों से क्या कहता है, identify which of the following statement is incorrect. कौन सी स्टेटमेंट गलत है about the financial sector reforms introduced in India in 1991। 1991 के अंदर आप लोगों को पता है कि हमारे पास, अ, रिफॉर्म्स देखने के लिए मिले थे, एलपीजी रिफॉर्म्स बेसिकली आए थे। तो फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर कौन सी दी गई बात है उसके अंदर आपको पता है कि 1991 पे जब रिफॉर्म आए थे तो फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड रिफॉर्म्स भी आप लोग को देखने के लिए मिले थे। तो जो फाइनेंशियल सेक्टर से रिलेटेड रिफॉर्म्स देखने के लिए मिले थे तो उसके अंदर दिए गए ऑप्शन में से कौन सी जो बात है वो गलत है। यहाँ पर एस्टेब्लिशमेंट ऑफ प्राइवेट सेक्टर के बारे में बात की गई थी फॉरेन सेक्टर के साथ साथ, बिल्कुल सही बात है। फॉरेन इन्वेस्टमेंट लिमिट को बढ़ा दिया गया था 74% के आसपास, बिल्कुल सही बात है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स जो थे उनको अलाउ कर दिया गया था कि वो इन्वेस्ट करें इंडिया के फाइनेंशियल मार्केट के अंदर, ये भी सही बात है। Change in the role of the Reserve Bank of India from facilitator to regulator, ये गलत है। फैसिलिटेटर से रेगुलेटर नहीं बनाया गया था बल्कि रेगुलेटर से फैसिलिटेटर बनाया गया था, यानी ये उल्टा लिखा गया है। रेगुलेटर से क्या बना था आरबीआई, फैसिलिटेटर बना था। पहले आरबीआई क्या होता था, पहले RBI used to be the regulator, पहले वो रेगुलेट करता था, कंट्रोल करता था। बाद में उसका एक हेल्पिंग हैंड बना दिया गया कि अब आप लोग, अब आरबीआई क्या करने वाला है, बैंकों को ग्रो करने में फैसिलिटेट करने वाला, मदद करने वाला। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है इस क्वेश्चन का। क्या होगा, option number D will be the right answer to this question. Now इस क्वेश्चन का आंसर एक बार देखते हैं और फिर आगे चलते हैं। तो कहता है change in the role of the RBI from facilitator to the regulator. ठीक है, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। चाइना से demographic population, demographic problem, demographic का मतलब हुआ बेसिकली हम बात कर रहे हैं यहाँ पर पॉपुलेशन की। किसकी बात कर रहे हैं हम लोग यहाँ पर, पॉपुलेशन की बात कर रहे हैं। Of 4 to 1 resulted in a higher proportion of elderly individual compared to the younger population. यानी कि अब आप लोगों को पता है कि चाइना के अंदर वन चाइल्ड पॉलिसी जो है वो लेकर आई गई थी और उस वन चाइल्ड पॉलिसी की वजह से जो चाइना के अंदर एल्डरली पॉपुलेशन है उनकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा, मतलब वो बहुत ज़्यादा, अ, पॉपुलेशन उनकी बढ़ गई थी as compare to the young minds over there. This was primarily due to implementing, क्या इंप्लीमेंट किया था चाइना ने, तो आपको पता है कि वन चाइल्ड पॉलिसी चाइना लेकर आया था। कैसी पॉलिसी लेकर आया था, वन चाइल्ड पॉलिसी लेकर आया था, जिसको बाद में चाइना क्या कर देगा, रिवोक कर देगा, हटा देगा। तो great leap forward campaign, great proliferation culture revolution, one child norm, यही आंसर है इसका, या फिर स्पेशल इकोनॉमिक जोन जिसको कि एस ई जेड भी बोला जाता है। इसका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी।
should be the right answer to this question. क्या होना चाहिए? ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए, यानी कि one child policy. Next question आपके पास है, dash was setup in 1974 by the Indian government to address two major environmental concerns, that is water and air pollution. 1974 के अंदर गवर्नमेंट के द्वारा एक संस्था बनाई गई जिसकी मेन काम क्या था, जिसका मेन काम था कि वाटर और एयर पोल्यूशन को स्टॉप करना, रोकना। वो स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बनाया गया था, सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड बनाया गया था, ब्रंटलैंड कमीशन आया था, या फिर मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल और ब्रंटलैंड कमीशन जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर आए थे, लेकिन इंडिया लेवल पे पूछ रहा है तो स्टेट में स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है हमारे पास, लेकिन बेसिकली उस टाइम पर जो 1974 के अंदर जो बोर्ड बनाया गया था उसको बोला जाता है सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। इसलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option number B. Option number B should be the right answer to question number five, 25। तो central board of control board जो है वो यहां पर आपको देखने के लिए मिलता है। नाउ अगला क्वेश्चन कहता है assuming in a hypothetical economy. Hypothetical का मतलब है कि ऐसी एक इकोनॉमी एग्जिस्ट नहीं करती, बट हम मान रहे हैं कि ऐसी कोई इकोनॉमी है। Real gross domestic product, real GDP है ना, रियल जीडीपी की बात कर रहे हैं यहां पर। तो क्या कहता है कि जो रियल जीडीपी है recorded a growth of 9% during a fiscal year. एक फिस्कल ईयर के अंदर हमें 9% की ग्रोथ देखने के लिए मिलती है। However, the economy faced a significant challenge in terms of creating an adequate number of employment opportunities. यानी कि हमें अगर, अ, जीडीपी की अगर बात की जाए और रियल जीडीपी जिसके बेसिस पर हम लोग अपनी ग्रोथ को मेजर करते हैं उसके हिसाब से हमें 9% की ग्रोथ जो है वो हमें यहाँ पे देख-, मिलनी चाहिए। लेकिन एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हम लोग यहाँ पर नहीं दिखा पाए। Identify the situation indicated in the given statement and choose the correct options. अब आपको सही ऑप्शन यहाँ पर बताना है कि इसका सही आंसर क्या होना चाहिए। कहता है casualisation of workers, informalisation of worker दिखाता है, फॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कर्स दिखाता है, या फिर जॉबलेस ग्रोथ दिखाता है। तो आपको यहां पर क्या दिखता है कि वर्कफोर्स जो है वो कैजुअलाइज कर दिया गया था वर्कफोर्स को। आपको इनफॉर्मलाइजेशन देखने को मिलता है, यानी कि फॉर्मल सेक्टर से हटकर वो इनफॉर्मल सेक्टर की तरफ जाने लगे थे, या फिर फॉर्मलाइजेशन देखने के लिए मिलता है, या फिर आपको देखने के लिए मिलता है जॉबलेस ग्रोथ, यानी कि ऐसे लोग जिनको जॉब नहीं मिल रही है उनके अंदर ग्रोथ जो है वो आपको बढ़ती हुई नजर आती है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी जो होना चाहिए वो इसका राइट आंसर होना चाहिए। क्या होना चाहिए? D will be the right answer to this question. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अगर मैं देखता हूं तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, during the period of 1951 to 2016 led to an increase in the milk production. Milk production के अंदर इंक्रीज हुआ इंडिया के अंदर, 10 गुना मिल्क प्रोडक्शन जो है वो इंडिया के अंदर बढ़ाया गया।
तो इसको green revolution, green revolution was not related to this, golden revolution भी इससे रिलेटेड नहीं था, राइट। ऑपरेशन फ्लड या फिर industrial revolution, industrial revolution industry से रिलेटेड था। ऑपरेशन फ्लड जो था वो लेकर आया गया था किससे रिलेटेड, मिल्क प्रोडक्शन से रिलेटेड। तो इसका जो राइट आंसर होना चाहिए वो ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। आइए देख लेते हैं पिछले वाले question का आंसर भी देख लेते हैं। 26 का क्या आंसर बता रखा है, 26 का आंसर जॉबलेस ग्रोथ है और 27 का आंसर ऑपरेशन फ्लड है। नाउ नेक्स्ट question जो हमारे पास है, critically appraise the disinvestment policy initiated by the government during the reforms of 1991। यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट जो की गई थी, डिसइन्वेस्टमेंट का मतलब क्या होता है, जब आप पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के शेयर्स को, स्टेक्स को क्या कर देते हैं, बेच देते हैं, उसको बेसिकली प्राइवेटाइज करना को ही डिसइन्वेस्टमेंट बोला जाता है इकोनॉमिक्स की भाषा के अंदर। तो इसके क्या फायदे हुए, है ना, तो क्या फायदा होगा, तो जनरली जो non profit making public sector undertakings थे उनका कंट्रोल जब प्राइवेट सेक्टर के हाथ में गया तो वो डेफिनेटली बेहतर तरीके से परफॉर्म करेंगे। तो परफॉर्मेंस को इंक्रीज करने के लिए जनरली, अ, क्या किया गया था, डिसइन्वेस्टमेंट यहाँ पर की गई थी। बाकी देखते हैं कि CBSE ने इसके आंसर को कैसे बताने की कोशिश करी है। आइए let us try to understand this. Now कहता है disinvestment aim to boost financial discipline and modernisation. The government exceeded its mobilization target, but asset of the public sector enterprises had been undervalued, resulting in significant losses to the government, है ना। तो मैंने क्या बताया कि गवर्नमेंट के जो एसेट्स हैं उनके अंदर क्या था, अंडर वैल्यूएशन आप लोग को देखने के लिए मिला, या फिर आप ऐसा समझ लीजिए कि जो गवर्नमेंट एसेट्स थे that are not that much productive. Government asset basically आप, अ, फिजिकल एसेट्स की तो बात कर ही सकते हैं, लेकिन ह्यूमन एसेट्स की भी यहाँ पर बात कर सकते हैं। Moreover, the proceeds were primarily used to cover shortfalls of government's revenue instead of investing in the social infrastructure or the development of the public sector enterprises. तो यहाँ पर क्या बोला जाता है, तो यहाँ पर हम लोग जो भी शॉर्टफॉल थे गवर्नमेंट रेवेन्यू के उसको इन्वेस्ट करने के लिए, है ना, इंस्टेड ऑफ इन्वेस्टिंग हम लोग क्या कर रहे थे, development of the public sector undertaking के ऊपर ज़्यादा ध्यान यहाँ पर नहीं देने लग रहे थे। So that was the basic reason जो कि आपको CBSE ने यहाँ पर बताया है। और अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पर यह भी बता सकते हैं कि जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थे that were basically, uh, loss making, so in order to make them profitable this disinvestment was basically done, right. हाँ, globalization is an essence, uh, sense outcome of liberalisation of an economy, justify the given statement with a valid explanation. तो ग्लोबलाइजेशन का मतलब क्या होता है, जब आप किसी एक कंट्री की इकोनॉमी को वर्ल्ड की इकोनॉमी के साथ में क्या करते हैं, इंटीग्रेट करते हैं। तो ग्लोबलाइजेशन इंपॉर्टेंट है, लिबरलाइजेशन फ्रीडम देने के लिए कि इकोनॉमी को फ्री करने के लिए। लिबरल का मतलब क्या होता है, फ्रीडम।
फ्रीडम किस चीज़ के लिए, जैसे कि लिबरलाइजेशन पहले क्यों नहीं हुआ करती थी या फिर लिबरलाइजेशन के पीछे का क्या रीज़न था, तो आप लोग उसको ऐसे जस्टिफाई कर सकते हैं कि लिबरलाइजेशन का मतलब हुआ एक किस्म से आप लोग ट्रेड के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा रहे हैं, जैसे कि कोटाज लगा रहे हैं आप लोग, आप लोग उसके ऊपर क्या करते हैं, क्वांटिटी वाइज टैक्स लगाने की कोशिश करते हैं, रिस्ट्रिक्शंस लगाने की बात यहाँ पर की जाती है। सो ग्लोबलाइजेशन ने डेफिनेटली इस चीज़ को रोकने की कोशिश करी यहाँ पर। तो देखो यहाँ पर देखो क्या कहता है, globalisation is indeed an essential outcome of liberalisation of an economy. The removal of the reduction of restrictions in the industrial sector, financial sector, trade and investment policy etcetera open the doors of Indian economy to the rest of the world. तो अब हम लोग क्या कर पा रहे थे, अपनी वर्ल्ड की इकोनॉमी के साथ में हम लोग कम्पीट कर पा रहे थे, वर्ल्ड की इकोनॉमी के साथ हम लोग जुड़ पा रहे थे, जिसकी वजह से पूरा का पूरा वर्ल्ड जो है वो एक कंट्री के जैसे हो गया था और आसानी से हम लोग क्या कर पा रहे थे, ट्रेड कर पा रहे थे। सो लिबरलाइजेशन जो है वो एक कैटलिस्ट के तौर पर काम करता है ग्लोबलाइजेशन के अंदर, क्योंकि इसकी वजह से जो इंटरनेशनल ट्रेड है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता हुआ नजर आया हमें इंडियन इकोनॉमी के साथ में। कैटलिस्ट का मतलब क्या होता है, कैटलिस्ट बेसिकली वर्ड साइंस के अंदर यूज़ किया जाता है जो कि किसी भी रिएक्शन को तेज कर देता है, यानी कि फास्ट कर देता है। तो सेम सेंस पे इकोनॉमिक्स के अंदर भी क्या बोला गया कि लिबरलाइजेशन जो है उसने क्या किया, ग्लोबलाइजेशन जो है उसको काफ़ी ज़्यादा बेहतर तरीके से सपोर्ट किया। तो सपोर्टिंग एक्ट, सपोर्टिंग रोल जो है वो यहाँ पर इसके द्वारा प्ले किया जाता है। Now the next question is question number 29, और 29 question क्या कहता है, 29 question कहता है to measure the extent of development in an economy liberty indicator should be considered along with other socio economic parameters. Do you agree with the given statement? Give valid reason in support of your answer. कहता है अगर आपको किसी भी कंट्री की डेवलपमेंट के बारे में बात करनी है, ग्रोथ के बारे में बात करनी है, so there must be liberty indicator. Liberty indicator का मतलब है indicators that are free, that are unbiased, right. वहां पर फ्रीडम है। फ्रीडम किस चीज़ की है? फ्रीडम है कि अपने थॉट्स को, अपने आ, हर एक चीज़ को क्या किया जा सके वहाँ पर डिटेल में एक्सप्रेस किया जा सके, right. There should be liberty, there should be freedom for doing anything, for justifying yourself, right. तो यहाँ पर क्या बोला जाता है, yes, measurement of the development level in an economy एक कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच है जहां पर लिबर्टी इंडिकेटर जो है वो उसको भी कंसिडर करना चाहिए बाकी सारे सोशियो इकोनॉमिक पैरामीटर्स के साथ में, राइट। कैसी अप्रोच है ये? कॉम्प्रिहेंसिव। कॉम्प्रिहेंसिव का मतलब क्या होता है? इकट्ठी अप्रोच है। Liberty indicators measure the extent of demographic participation in a social and political decision making. These indicators are significant as they reflect the degree of civil liberties, political rights and economic freedom within a society. With the incorporation of liberty indicator, policymaker can gain a more holistic understanding of the economic development status. तो यहाँ पर हमें सोशली, पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली हमें अपने इकोनॉमी के बारे में पता चलता है, राइट। और साथ ही साथ में हम लोग क्या कर पाते हैं, इकोनॉमी के बारे में उस चीज़ को जस्टिफाई भी कर पाते हैं, right. So yes, indicators are must, और इंडिकेटर जो है वो क्या करते हैं, बेहतर तरीके से सारी चीज़ों को जस्टिफाई करने में हमारी मदद करते हैं।
Next question we have, next question हमारे पास क्या कहता है, the reform process implemented in the late 1970s, commonly known as China's open door policy, encompassed a wide range of reforms across sectors like agriculture, investment, industry, etc. These reforms played a pivotal role in driving the rapid growth of Chinese economy over the subsequent decades. In the light of the given text, discuss any two reforms responsible for the rapid economic growth of China. 1970 के बाद चाइना ने क्या किया, आपके पास ओपन डोर पॉलिसी लेकर आई, जिसकी वजह से right agriculture sector, investment sector, industrial sector के अंदर आप चाइना के अंदर क्या कर सकते थे, आसानी से इन्वेस्टमेंट कर सकते थे। और चाइना इन्वेस्टमेंट को क्यों, अ, प्रमोट कर रहा था, क्योंकि चाइना कहीं ना कहीं ये चीज़ जानता था कि अगर हमें लॉन्ग टर्म के अंदर अगर ग्रो करना है तो लॉन्ग टर्म में ग्रोथ अगर हमें चाहिए तो हमें सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर से वो ग्रोथ नहीं मिल सकती है, हमें कहीं ना कहीं इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर भी कॉन्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा। सो इंडस्ट्रियल सेक्टर की ग्रोथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर आप लोगों को देखती हुई नजर आती है। तो देखिए यहाँ पर क्या कहता है, Uh, the fast-paced economic growth in China can be tracked back to the following reforms introduced in 1978. In the initial phase, reforms were initiated in the agriculture. पहले किसमें लेकर आए गए थे? एग्रीकल्चर सेक्टर में, यहाँ पर लोगों ने पढ़ा है। फिर फॉरेन सेक्टर्स पे, फिर इन्वेस्टमेंट सेक्टर में। For instance, in agriculture, commune lands were divided into small plots which were allocated to the individual households. तो जो जमीन थी उनको क्या किया गया था, लोगों के बीच में बांट दिया गया था। उनको क्या बोला गया था कि भैया आप सारे के सारे पैसे को रखो, बस हमें सब्सिक्वेंट टैक्सेस उसके ऊपर पे कर दो। यानी कि सारे के सारे कम्युनिस्ट इकोनॉमी के अंदर जनरली यही होता है, या फिर हम लोग कह सकते हैं सोशलिस्ट इकोनॉमी के अंदर जनरली यही होता है कि सारे के सारे रिसोर्सेज अल्टीमेटली जो बिलोंग करते हैं वो किससे करते हैं, गवर्नमेंट से करते हैं। सो गवर्नमेंट यहाँ पर रिसोर्सेज देने लग रही है, लेकिन इसके साथ में ये भी बोल रही है कि भैया आप रिसोर्सेज का यूज़ करो, आप प्रॉफिट बनाओ, लेकिन हमें टाइम पर टैक्सेस पे करते रहो। सब्सिक्वेंट फेज के अंदर हमें इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर भी रिफॉर्म्स देखने के लिए मिलते हैं। जो प्राइवेट फर्म्स थी टाउनशिप के अंदर, विलेज एंटरप्राइजेस थे, राइट, इनको क्या किया गया था कि गुड्स बनाने के लिए इन्हें प्रेरित किया गया था। और चाइना ने बेसिकली क्या किया था कि जो अपने वहाँ के जो नौजवान हुआ करते थे उनको भेजा बाहर पढ़ने के लिए कि आप जाओ और देख कर आओ कि यार इंडस्ट्रियल सेक्टर बाकी जगह पर कैसे ग्रो करने लग रहा है, और उसी चीज़ को आप यहाँ पर भी अप्लाई करो तो ताकि हमारा भी इंडस्ट्रियल सेक्टर जो है वो काफ़ी अच्छी तरह से यहाँ पर क्या हो सके, ग्रो हो सके। Next question we have 31 question, और 31 क्वेश्चन क्या कहता है, Under the Delhi Declaration, the G20 nations pledged to reach global net zero emission approximately by mid-century and triple global renewable energy capacity by 2030. यानी कि renewable resources के ऊपर हम लोग ज़्यादा डिपेंडेंट रहने वाले हैं, और जितना आज हम लोग रिन्यूएबल एनर्जी का यूज़ कर रहे हैं उसका 3 गुना टाइम हम लोग यूज़ करेंगे 2030 तक। इस स्टेटमेंट को बताओ, जस्टिफाई करो और इसके पीछे का रैशनल बताओ, यानी कि इसके पीछे का लॉजिक बताओ, ऐसा क्यों है, ऐसी कमिटमेंट क्यों की गई जी ट्वेंटी नेशंस के द्वारा, ताकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट के गोल्स को अचीव किया जा सके।
और इसके पीछे का बेसिक रीजन क्या है? तो global warming is the basic reason behind this, right, क्योंकि टेम्परेचर काफी ज्यादा तेजी से बढ़ रहा है। So under the Delhi declaration the G twenty members countries have agreed to elevate effort to limit global warming, है ना। क्या है? ग्लोबल वार्मिंग को कंट्रोल करने के लिए ये सारा का सारा प्रयास जो है वो किया जा रहा है जी ट्वेंटी नेशंस के द्वारा, ताकि ये जो नेशंस है ये क्या करेंगे, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को बिल्कुल कम कर पाएँगे। ग्रीन हाउस गैस बेसिकली वो होती है जो बेसिकली हमारी, अ, इन्वायरमेंट को सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट कर रही है और इन्हीं की वजह से ग्लोबल, अ, ग्लोबल वार्मिंग जैसी समस्या जो है वो हमें देखने के लिए मिल रही है। क्यों? क्योंकि इन गैसेस की वजह से हमारी ओजोन जो है उस, उसका डिप्लीशन होता हुआ नजर आ रहा है आप लोगों को। It has been agreed to devise an effective approach to transiting from conventional source of energy to non conventional source of energy. Wind energy and solar energy serves as the good illustrations of environmental friendly sources of energy that contribute to achieving sustainable development. तो अभी हम लोग किसके ऊपर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं? रिन्यूएबल रिसोर्सेज के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है as comparatively non renewable resources के जगह, राइट। नेक्स्ट question हमारे पास क्या है? नेक्स्ट question हमारे पास है और नेक्स्ट question क्या कहता है हमसे? It would be unclear to say that the growth of human capital lays the ground for economic growth of a nation. Do you agree with the given statement? Support your answer with the valid illustration. कहते हैं ये थोड़ा सा अनक्लियर रहेगा ये बोलना कि जो ह्यूमन कैपिटल है वो एक इंपॉर्टेंट ग्राउंड ले करते हैं इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ह्यूमन बींग्स की, राइट। एक नेशन की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए ह्यूमन कैपिटल जो है वो एक ग्राउंड के तौर पर काम करते हैं। तो ये बिल्कुल सही बात है क्योंकि जिस भी कंट्री का ह्यूमन कैपिटल स्ट्रांग होता है यानी कि ह्यूमन रिसोर्स स्ट्रांग होता है, वो कंट्री डेफिनेटली उन कंट्रियों से ज़्यादा बेहतर करती है जिनके अंदर ह्यूमन कैपिटल अच्छा नहीं है। ह्यूमन कैपिटल हमेशा एक कंट्री के द्वारा या फिर हर एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जहां पर भी वो काम करते हैं वहां पर उसको एक एसेट के तौर पर समझना चाहिए, ना कि एक लायबिलिटी के तौर पर, राइट। तो आइए इसको समझते हैं क्या कहता है यहाँ पर। तो CBSE ने क्या बोला है यहाँ पर? An increase in human capital causes economic growth is unclear owing to the problem pertaining to the estimation of quantifiable relations between the two. Educational yard, uh, yardstick like years of schooling, teacher-pupil ratio, enrollment rate may not reflect education quality accurately. लेकिन कई बार ये चीज़ भी बिल्कुल सही है कि यार अपन लोग ह्यूमन कैपिटल की बात तो कर रहे हैं, लेकिन ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर किस चीज़ का सबसे ज़्यादा रोल है? ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के अंदर टीचर्स का रोल ज़्यादा है, ह्यूमन कैपिटल, ह्यूमन, अ, रिसोर्स के अंदर, अ, जो है वो टीचर पीपल रेशियो होना ज़रूरी है, ईयर ऑफ स्कूलिंग का होना ज़रूरी है कि कितने साल बच्चा स्कूल जाएगा तो हम उसे एडुकेटेड बोलेंगे। तो बहुत सारे पैरामीटर्स हैं। ह्यूमन कैपिटल मेजर क्या करता है? Convergence between developing and developed nations. However, there is no empirical evidence to provide income per capita convergence. Hence, education may improve but cannot guarantee similar progress डिफरेंट कंट्रीज से, राइट। कई कंट्रीज कहता है कि यार एजुकेशनल वाइज बहुत अच्छी नहीं है, लेकिन उसके अंदर ह्यूमन कैपिटल जो है बहुत अच्छी तरह से परफॉर्म कर रहा है। कहता है education can not be the parameters जिसके बेसिस पर हम ये बोल सके कि कोई भी इकोनॉमी के अंदर जो ह्यूमन कैपिटल है वो प्रोडक्टिव है या नहीं है, right. It can not be justified with the help of, uh, education, right. There are some other parameters also that also need to be justified. Now we have the next question, and the next question is interpret the given picture based on the Sansad Adarsh Gram Yojana initiated by the government of India. Bharat सरकार के द्वारा एक संसद आदर्श ग्राम योजना का कॉन्सेप्ट जो है वो लेकर आया गया था। अब इसके पीछे क्या थे, जो भी एमपीज थे वो क्या करते थे, किसी भी एक गांव को गोद लिया करते थे ताकि उस गांव को बेहतर किया जा सके, right. This is the image of parliament. यहाँ पर विलेजेस है, यहाँ पर हेल्थ एंड एजुकेशन सेक्टर की बात की गई है, यहाँ पर मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट की बात की गई है। तो एमपी क्या किया करते थे, किसी भी एक गांव को गोद लेते थे इस स्कीम के तहत और वहाँ पर हेल्थ सेक्टर और विलेज की जो कंडीशंस है उनको अच्छा करने की कोशिश किया करते थे, यानी कि उस गांव को अच्छा बेहतरीन बनाने का प्रयास जो है वो उनके द्वारा किया जाता था, राइट। तो यहाँ पर आपको इसको एक्सप्लेन करना है। तो क्या कहता है ये, यहाँ पर देख लीजिए, under the Sansad Adarsh Gram Yojana introduced by the government of India, members of parliament need to identify and develop one village from their constituency. जिस भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो खड़े हैं उस कॉन्स्टिट्यूएंसी से एक विलेज को उनको उठाना होता था और उसको ग्रो करना होता था। What to develop, develop three villages, model villages, model ऐसे villages converging over two hundred five, two thousand five hundred villages. MPs were expected to facilitate a village development plan, motivate villagers to take activities and build infrastructure in the areas of health, nutrition and education. Right? अब अगला question क्या कहता है हमारे पास? अगला question हमारे पास कहता है that is for, uh, यहाँ पर state any two example of allied activities. Allied activities का मतलब है these are those activities that are not related to the agriculture sector but these are ancillary to the agriculture sector. यानी कि हम लोग एग्रीकल्चर सेक्टर नहीं बोल सकते लेकिन एग्रीकल्चर सेक्टर से जुड़ी हुई हैं, अलाइड है। सो इसके अंदर क्या क्या आ सकता है, लाइव स्टॉक फार्मिंग आ सकता है, बी फार्मिंग आ सकता है, है ना, किसकी, बी की, है ना, हनी, हनी कॉम्स जो होते हैं उनको पालना। फिर हमारे पास क्या आ सकता है, फिर हमारे पास फिशरीज आ सकती है, है ना, ये सारी की सारी इसके अंदर देखी जा सकती है। तो यहाँ पर भी इसी के एग्जाम्पल दे रखे हैं। We have two examples of this. We have livestock, livestock के अंदर पशुपालन करना, फिशरीज यानी कि मछली पालन करना, ये सारे के सारे इसके अंदर आप लोगों को देखने के लिए मिल सकते हैं। Now the next question is explain briefly the Sansad Adarsh Gram Yojana initiated by the government of India. तो जो आपको इमेज दिखाई उसी इमेज को यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करना है जो आप लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। Next question is you have to read the text carefully. ये सेक्शन थोड़ी सी आसान रहती है एज कंपेरेटिवली, अगर आपको फैक्ट्स पता है, आपको चीज़ें पता है, लेकिन यहाँ पर एक चीज़, अ, ये भी है कि यहाँ पर आपको करंट सिनेरियो से भी क्वेश्चंस पूछने के लिए मिल सकते हैं।
Uh, employment generation has remained one of the top challenges of India's policy makers, and over the years this has only become more complex. India has experienced more or less consistent growth in the structure of the output of the economy, especially after the economic reforms, which is measured by gross value added. However, the trend in employment did not reveal a consistent and clear pattern. These complexities have led to a wide variety in the conclusion drawn by the experts and various studies on workforce and employment. Now, आगे क्या कहता है, तो two major sources of data on the workforce and employment has been number one, D decennial population census and nationwide quinqu-, uh, quinquennial survey on employment and unemployment by the erstwhile NSSO under the Ministry of Statistics and Programs Implementations, Government of India. The nationwide empowerment and unemployment survey has been replaced by the periodic labor force survey conducted by the National Statistical Office of MoSPI, which started in the year 2017-18. According to NSO, the PLFS data measures the dynamic in labor force participation, work, workers to population ratio and the employment status, along with the related important parameters for both rural and urban areas. Labor force includes persons who were either working or employed or those available for work or unemployed. Some persons in the labor force are abstained from work from various reasons. Deducting that numbers from the labor force gives the number of actual workers. These workers are further categorized as persons who are engaged in any economic activities, as self-employed or regular wage salaried and casual laborers. The difference between the labor force and the workforce gives the number of unemployed person, right? कि unemployed persons का जो, अ, कि अगर मुझे चाहिए information तो वो कैसे निकाल सकते हैं कि labor force में से और जो workforce है उसका difference जो है। The size of the labor force in the country has increased, uh, from 485.3 million in the year 2017-18 to 497.4 million in the year 2018-19. The next year, the labor force increased by 8% and reached 537.9 billion. This increase was witnessed across male and female population as well as rural and urban households. तो यार अगर आप सब लोग देखेंगे तो ये पैसेज जो है, ये पैराग्राफ जो है वो काफ़ी ज़्यादा लेंथी है।
तो ऐसे क्वेश्चंस को आप लोगों को कोशिश करनी है सबसे लास्ट में ही करने की। क्यों? क्योंकि सबसे पहले अगर इन क्वेश्चंस को करने की कोशिश करोगे तो फंस के रह जाओगे, बार बार देखोगे कि यार इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, लेकिन इनके आंसर जो है वो आपको यहीं से मिल, मिलते हुए नजर आ जाएँगे। तो यहाँ पर क्या कहता है देखो, यहाँ पर कहता है on the basis of the given text and common understanding answer the following question, state any two major, uh, sources of data on the workforce and employment. तो मेन सोर्सेज क्या क्या है वो ऊपर आपने पैराग्राफ के अंदर पढ़ा है, तो यहाँ पर देखते हैं कि इसका राइट आंसर क्या है। देखो यहाँ पर एक आपके पास क्या था मेजर सोर्स, एक डेकेनियल पॉपुलेशन सेंसस था और दूसरा, uh, क्विंकेनियल सर्वे बाय एनएसएसओ, राइट। इसका मेन आंसर कहाँ पर है? इसका मेन आंसर उसी पैराग्राफ के अंदर है, यहाँ पर अभी देख लेते हैं वो कहाँ पर आप लोगों को देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो उसी के अंदर इसको क्या किया गया है, मेंशन किया गया है, ये रहा। तो बेसिक डाटा जो है ये आपको इसको अच्छी तरह से पढ़ना होगा, ये रहा। Two major sources of data on the workforce and employment has been decennial population census and the nationwide quinquennial service, uh, survey on employment and unemployment, right? Now the next question is, next question क्या कहता है हमारे पास, the labor force encompasses a broader category than the workforce. Defend or refute the statement. Give valid reason in support of your answer. इसका आंसर भी आपको यहीं से देखना मिलेगा, broader category than workforce, right? अब यहाँ पर इसका आंसर देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पर ये देखो, right, the size of the labor force has increased from 4853 million to 497.4 million in the year 1819. The given statement is defended. Labor force refers to the numbers of persons who are either employed or unemployed, whereas workforce refers to all the people who are actively engaged in the economic activities. Hence, labor force is a wider term than the workforce. तो wider term है किसे, workforce से, labor force की अगर बात किया जाए। नाउ अगला क्वेश्चन क्या कहता है, workers can be categorized into different categories depending upon their status. In the light of the given statement, state any two types of employment. तो एक तो सेल्फ एम्प्लॉयड भी हो सकते हैं, ओवरऑल एम्प्लॉयड भी हो सकते हैं, वो भी इसी के अंदर आते हैं। तो self employed are those who works for own and operate an enterprise to earn their livelihood, right. अपनी लाइवलीहुड को चलाने के लिए वो अपने आप काम करते हैं, वो किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है अपना काम चलाने के लिए। Uh, next question is, next question is the last question, and the question is, uh, under the industrial policy resolution IPR आया था 1956 के अंदर, हम लोग जानते हैं the system of industrial licensing was introduced to promote regional equality, justify the given statement with the valid arguments, right. तो industrial policy resolution IPR, uh, 1956 के अंदर आया था। यहाँ पर इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग को इंट्रोड्यूस किया गया था ताकि रीजनल यानी कि एरिया वाइज इक्वलिटी की बात यहाँ पर की जा सके। बिल्कुल सही बात है, और स्टेटमेंट को, अ, वैलिडेट भी किया जा सकता है। तो यहाँ पर देखिए क्या कहता है, Under the IPR 1956, the policymaker reserves a category of industries for the private sector. However, the sector was kept under state control through a system of licenses. Now, new industries was allowed unless a license was obtained from the government. It was easier to obtain a license if the industries unit was established in an economically backward areas. In addition, such unit were given certain benefits such as tax holidays and subsidy, uh, subsidized electricity. The purpose of this policy was to promote regional equality. Area wise equality को promote करना यहाँ पर ज़्यादा important था। देखो यार, क्या इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन आई थी वो इस इंटेंशन के साथ आई थी कि इन-, अ, अगर, अ, महात्मा गांधी जी के द्वारा भी ऐसा बोला गया है कि अगर हमें किसी भी कंट्री को ग्रो करना है तो उस कंट्री को ग्रो करने के लिए आपको उस कंट्री के गांव की ग्रोथ के बारे में बात करनी पड़ेगी, यानी कि रूरल डेवलपमेंट के बारे में बात करनी पड़ेगी। सिटी के डेवलपमेंट के बारे में सारे ही बात करते हैं, लेकिन रूरल एरिया के डेवलपमेंट के बारे में कोई भी बात यहाँ पर नहीं करता है, तो हमें उसके बारे में यहाँ पर बात करनी होगी। तो रूरल एरियाज की डेवलपमेंट के लिए हम लोग सब्सिडाइज इलेक्ट्रिसिटी की बात करते हैं, हम लोग टैक्स बेनिफिट की बात करते हैं, टैक्स हॉलीडेज की बात करते हैं, ताकि उसको ग्रो किया जा सके, so that we can grow them. Now the next important point is, during the colonial period, India's former trade was characterized by a large export surplus. ये तो ठीक है, लेकिन उससे पहले एक क्वेश्चन रह गया। Discuss briefly the estimates made by notable scholars regarding the national income and per capita income during the colonial period. तो यार आप सब लोगों को पता है ये पहले चैप्टर के अंदर ही है, और पहले चैप्टर के अंदर क्या लिखा गया था कि बहुत सारे स्कॉलर्स ने अपना अपना अटेम्प्ट किया है कि वो national income per capita income को कैलकुलेट करें, लेकिन किसी के भी अटेम्प्ट को वहाँ पर इतना कारगर नहीं माना गया था। वहाँ पर वी के आर बी राव के अटेम्प्ट को सबसे बेहतरीन माना गया था उस समय पर। वहाँ पर आपको दादाभाई नौरोजी, विलियम डिग्बी, राइट, इन सब के कंट्रीब्यूशन को वहाँ पर देखने के लिए मिलेगा, राइट। तो देखो क्या बोलता है, several notable scholars such as Dadabhai Naoroji, William Digby, Flinders Heras, V K R B Rao, R C Desai made earnest efforts, right, to compute the national income and per capita income, right, calculate the national income during the colonial era. Amongst these scholars, V K R B Rao were considered more significant. However, the majority of these studies revealed that the country's overall real output growth during the first half of the 20th century was 2% and that has a meager per capita growth of 0.5%. तो यार ये पूरी की पूरी लाइन एज इट इज ncert की लाइन है। तो आप सब लोग समझ रहे हैं कि इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए ncert कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो सारी इंपॉर्टेंस वहीं से है। तो ncert ज़रूर ज़रूर हम लोगों ने किसी भी कीमत पर क्या करनी है यार, करनी है। Next, during the colonial period India's foreign trade was characterized by a large export surplus. However, this did not result in any flow of gold और silver into India. Justify the given statement. ये भी उसी चैप्टर से क्वेश्चन है, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि एक्सपोर्ट सरप्लस तो हुआ करता था, क्योंकि इंडिया पहले ब्रिटिशर्स के आने से पहले भी क्या किया करता था, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ में ट्रेड किया करता था। लेकिन ब्रिटिशर्स के आने के बाद India was made an exporter to some of the countries, जिसके अंदर हम लोग बात करते हैं 50% से ज़्यादा ट्रेड जो है वो उस समय पर ब्रिटेन के साथ हुआ करता था। और जो कुछ बचा हुआ ट्रेड था वो कुछ कंट्रीज़ के साथ, जैसे कि सिलोन, सिलोन का मतलब श्रीलंका, पर्शिया, पर्शिया का मतलब ईरान, चाइना, उन्हीं कुछ कंट्रीज़ के साथ वहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता था, राइट। तो जो एक्सपोर्ट सरप्लस तो आता था, लेकिन उस एक्सपोर्ट सरप्लस को ब्रिटिशर्स जो थे वो अपने ऊपर ही कंज्यूम किया करते थे, लड़ाइयाँ लड़ने के लिए, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसेज को चलाने के लिए जनरली यूज़ किया जाता था। तो यहाँ पर देखो, throughout the colonial period India's foreign trade was characterized by significant export surplus. However this surplus had determined consequences for the country's economy. This export surplus did not bring gold or silver into India. Instead, it was used to cover expenses incurred in the office set by the colonial government in Britain. The expenses on war fought by the British government and the import of the invisible items and the contributed to the drain of India's wealth, right? तो इंडिया की वेल्थ के अंदर आपको काफी अच्छा डेंट यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। Explain the rationale behind choosing self-reliance as a central planning objective in the India's development strategy. तो हमने क्यों बात करी सेल्फ रिलायंस की? सेल्फ रिलायंस का मतलब क्या होता है? आत्मनिर्भर होना। क्यों? क्योंकि India used to be the importer of the food grains. India food grain को क्या किया करता था? इंपोर्ट किया करता था रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड के साथ में। तो अपन लोगों को क्या करना था? रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड से उस चीज़ को रोकना था कि हम लोग क्या कर सकें यार, ज़्यादा इंपोर्ट ना कर सके, है ना। We should not import more, right, rather than we should be self reliant, है ना, हम लोग सेल्फ रिलायंट बने, खुद के ऊपर ज़्यादा काम करें। सो इट वाज, uh, क्या बोलता है, self reliance was adopted as a central planning objective in India's development strategy by the policy maker due to the following reason. To reduce the dependence on the foreign trade, the stress was laid on mobilizing domestic resources. It was feared that the dependence on the imported food supplies, foreign technology and foreign capital may increase foreign interference in our policy. एक बार फिर हम ब्रिटिशर से आज़ाद हुए, लेकिन फिर से हमारे ऊपर कोई और कंट्रोल करने की कोशिश ना करे, किसी और कंट्री के ऊपर हम लोग बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट ना हो जाए। इस चीज़ से बचने के लिए हम लोगों ने ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर करी, राइट। सो ये था हमारा सैम्पल पेपर यार, और काफ़ी आसान सा सैम्पल पेपर था, कुछ ऐसा डिफिकल्ट नहीं था इस पूरे के पूरे सैम्पल पेपर के अंदर। और अगर आप सब लोग CUET की तैयारी कर रहे हैं या फिर आप सब लोग बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर हमारे साथ पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारे साथ हमारे बैचेस के अंदर जुड़ सकते हैं। और हमारे बैचेस को परचेज़ करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, Adda247 की एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, उसको इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर के ऊपर जाकर, और वहाँ पर जाकर आप सब लोग CUET के कोर्सेज़ को परचेज़ कर सकते हैं और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए कोड अप्लाई कर सकते हैं। वो कोड रहेगा Y828। अगर आप किसी भी कोर्सेज़ के ऊपर जाकर वहाँ पर ये कोड अप्लाई करते हैं तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट वहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये था आप लोगों का सैम्पल पेपर। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोगों को अच्छी तरह से सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। मैंने यहाँ पर ब्रीफली आप लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है हर एक चीज़ को, आ, ये मानते हुए कि आप सब लोगों ने ये चीज़ें पढ़ी हुई है, है ना। बहुत आसान सा पेपर है, कुछ खास पेपर लगा नहीं मुझे सैम्पल पेपर के हिसाब से। तो फिर मिलेंगे आप लोगों से, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।